मुखी मुझे बहुत डालग रहा है मुखी अरे मैं भी तुम्हारे साथ ही हूँ जरा सबर रखो हम लोग मर जाएंगे मुखी सरोजा सरोजा कैसा हम पहर हैं वैसे करोगी तो ट्रेंड रूपियाएगी क्या कर पाओगी करूंगी ना सर आप बताएए ये भी ना क्यों वेका मुझेट पगली मिली है उसे भी आप भगना शाते हो किया जरम है पीछे ड्राइवर के बगन में हरे रंग का बटन होगा उसके राइट में काले रंग का लीवर होगा वही एमर्जंसी ब्रेक है उसे खीच कर ट्रेंड रोको रेड क्रीन लीवर की बात तो ठीक है पर दोर मैंने ट्राइग के ऊपर नहीं हो रहा था सरोजा बस तीन मियक बाकी है तुम्हारे हाद जो भी लगे उससे इंजन के दर्वाजा तोर दो इमर्जंसी ब्रेक लगाओ त्रेंड को रोको तुम्हारे हाथो में 742 लोगों की जाने है प्लीज सरोजा प्लीज सरोजा मैं वर्गों सरोजा सफल कर आराम से आए वागर लड की अरे उसे तोड़ो माल तो पो की टो की है हुआ आ आप JAY आभ … स похож औरै घ्रीच ठकाइ आप learntते एक अ हुई जबतो आप आ दोई प्रिच भी आगए हुआ प्रिच आग्ए हुआ वे जभी त्स दोई मैं talking वे लोव मैं कि में जबत एक वह याई हर दोई ममुचता है दो जबत आएक को माई दोई मुझे पता है प्रिजार रहा है तुम पीछे हो कधी क्या करती हो वहीं पकड़कर बैठ नहीं सकती थी क्या यहां क्यों चली आई वहां से तुम नहीं जिख रहे दें तब यहां पर हो ना इसे भी यहां चली आई प्राद प्राद बढेच जाओ और ठीक से पंगर बेचाओ, बेच जाओ मेठी रो खब झाले लगा हृुड़ झालु झालु थालु कि अचार हृ। रंओडो छाल sle chilly... शचार proposed one रंच़ झाल ॉप झाल का लूल आज आज हुआ हुआ का लू हाल भी अजट कि अ अए hear कि अजे पाम फी लूए कि अजे पाम कि printers कि खिसे हुआ कि अगन कि अगaken कि अल única खिसा हुआ ákर्ण कि बख्यू कि अग्यू कि अगस पाम को की के रहे पेटने अंफ जुँ ждफते हैं करते लिसे लिए केरे अंपी लिए से बेटा बड़े आराम से मोड रहे हो शेर लिख रहे हो सब्सक्राइब कुछ न समा दूँ बेब कुछ फ़स्ट फ्यान दो सब लोग तुम लोगों के लिए ये सिर्फ एक पैंट्री कार होगी लेकिन मेरे लिए ये एक पैरा मिलिटरी फोर्स है यस सर कौन था कौन था रह लेका नाटक करना काम से चोरी करना यह सब यहां नहीं चलने वाला चुप करना रहे क्या बोला चुप करना ओ लिसन लेबर्स अपनी पैंट्री सर्विस में फर्स्टाइम लॉंच कर रहा हूं इतनी चैनल यह क्या है यार एफम की सारे चैनल आते हैं जूता हाथ में आए तो एक-एक कोदुँगा वोकी टॉकी है ये तुम्हें नहीं पता नहीं पता रख एक दूसरे से इस से आसानी से बात कर सकते हैं तो अपने आनी से बात कर सकते हैं झे extending को पैकेट रहा है नंबर वन हर acoust केर चीज में चूरी यह बिर्यानी को पैकेट हैं दोडु उठा रह अच्छा सुनो इस पेपर में जैसा लिखा है उसे देखर अप्टा उठालो कोई दूसरे का मत उठाना इसको आगे बढ़ाओ एक बात और यह वाकी टॉकी से कैसे बात मुझे पता है सर तुम्हें तो पता नहीं था तब पता नहीं था अभी भी नहीं पता है इस तरफ का आ हैं पैंट्री के रूल्स बता देता हूं रूल नंबर वन किसी भी हालत में कंप्लेंट वो पैसेंजर के हाथ में नहीं आनी चाहिए और रूल नमर टू सर जावेद तुम बता दो चाय हो या काफी कस्टमर पीने के बाद यह बोले कि चाय पानी जैसी और काफी बिल्कुल काड़े जैसी है और मुह पर थूख दें तो क्या करना चाहिए मुह साप करके मुश्कुराते हुए थैंक्यू सर थैंक्यू मैडम बाई-बाई बोलकर वासे निकल लेना चाहिए तो सारे पैसेंजर्स उस मैनेजर कमीने को लिकर रहो ऐसे बोलेंगे तो तो फसा दो मुझ या डेंग यू यह सब बोले ना आपके चेहरे का जो शेप है उस पर स्वाइन फ्लू ही फिट बैटता है डिटा सर तुम जान बुछ कर यह सब करहो ना नहीं सर अगर कुछ डाउट हो तो कैप्टन सही पूछना चाहिए ना गट एंक्स आई गाट मैं स्टुदेंट चल निकल वाट चल निकल ना रहे जाब है काम पर ध्यान देनेगा फाल्तू बादे लेगा क्यों बूलता है जजी नहीं कर पा रहा हूं मैं है ही ज़ा निनुसेंट पॉइट ही आपी आई हमचान चाहिए ऑड़न आई हम डाइक कॉंगल बड़ चेना और दो इटल फरतक कर देजैना सर्फम कर दूंग способ कर रोना से जितना पसे के देंगा बसकंफर्म कर दील पिर पैसलागं के छलेगा मजाक क्यों करते नहीं सर्थ फिर वेट यहां सी अधर्म करके क तो ने मुझे समझ क्या रखा है जहां सी आएगा तो बाहर देख जाएगा तुम लोग यहां पर ऐसे क्यों कड़े हो दर्वाजा अंदर से बंदे क्या तो फिर माजरा क्या है माजरा चोटा लेकिन तुम लोगों की परिशानी है क्या अरे बाई एक हीरोइन के आ गई तो तुम लोग यहां अपना काम चोड़कर सीधे जगड़ा करने लग गए हो वहां पाकी कंपाट्मेंट में सर्विस के लिए कोई आदमी नहीं यह तुम लोगों को शरम नहीं आती है शरम नहीं मैं ही रखोंगा क्या इतनी देर से हम जगर रहें अंदर जाने के लिए और तू चला जाएगा तुम सब जूनियर हो मैं तुम लोगों का सीनियर हूं तो मैं ही जाओंगा ना अरे बुज़ुरु आत्मी आप वहां जाकर क्या करेंगे मैं जाओंगा तो कम सकम एक शारी सम सेलफी लेकर नहीं दिखाई ना क्याप्टन कॉलिंग मैटनें कहा हो ओवर सरे सफाइब में हो सर सरे सफाइब में एक आदमी है सर तो मैं जूट बोल रही हूं जाकर देख लिए आरे सब कहा मारक है हो ओवर क्यों तुम सब लोग एचे वन के दरवाजे पर खड़े हो कर सुपरवाइसर भाई आप भी ना कम से कम मुझे तो ढंसे काम करने दीजिये ना इसी क्या हुआ अच्छों जैसी बात करने लगा अच्छों जैसा नहीं हूं इनोसेंट हूं ऐसे ही सारे एचे वन के दरवाजे पर खड़े रहो पैंट्री का दिवाला निकल जाएगा मैं सुचा थे एक समझदार असिस्टेंट मिल जाएगा पर चुगली करने वाला असिस्टेंट मिलेगा यह नहीं सुचा था जाएगा समझना क्या मुझे तुझे क्या है आप में नहीं जाने दूगा रही किसी को नहीं जाने देने माला और पुट्टें तुम सुपरवाइजर होई है स्पाइडर मैं ऐसे चिपक कर खड़े हो यह पीड को जमा है कुछ नहीं सर वेलकम किट देनी है मतलब हैचे वन इस करेक्ट टाइन चुकनेक्ट है श्रीशा ही आई है ना कोई बड़ी महरानी तो नहीं है एक हिरोइन के आगए तुम लोग काम करना बंद कर दोगे कौन से केविन में है को रस टॉप एटू में रहने वाले मुखी कुमार एचे वन में तुरंद आजाओ या कस्टमर को सर्विस दे रहा हूं आउंगा तो काम चला जाएगा तुम नहीं आए तो मेरी जिंदगी बरबाद हो जाएगी ओके सर ओन यूर फीट सर सर आओ डी के किसको कहा जाना यहां से बाहर कौन निकलेगा मैं तय करूंगा जाए तुम्हारे पाओ भी अब तक जाम हो चुके हैं पिछले अपने पोदी की शादी की थी ना बेवकुक करीका तो ये को ना है अब तक तुम लग गए नहीं आसे चलो ये इसके हाथों में देदो बेटा देखलोंगा जावेद जी हम संभाल लेंगे आप अपने काम पर ध्यान दीजिए अपना ध्यान रखिए सर सर जिंदगी का एक मकसद कि किसी हेरोईन से प्यार करके उससे शादी करने तुम बहुत बारिश हो रही है सर मतलब अच्छा शकून जी सर शिसा के आखरी मूवी म उसके भीगने के बाद च्छाता क्यूं उसमें सब कुछ एक एक करके सर डायलक थे बेटा ला जवाब थे वो सर उस फिल्म में वो गूंगी है सर तुमें तो पता नहीं था नहीं है सब अपने लड़के बता रहे थे सर और बेटा सर वी सिक्टम सही होनी चाहिए कोई भी क कि वो भी माने तो ना सर बेटा सर मैनेजर शब्द पर दबाव दे कर बूलना ओ ठीक है से बगवार कितना इनूसेंट हरे तू ऐसा ही पला बढ़ा हूं सर ठीक है मेरे पास आगया ना सर आप फिकर मत कर ओके सर और हां जब तुम मेरे बारे में ऐसा बोलोगे ना तो वह ख मुझे मैं सब सम्हालूंगा सर मैडम मैं स्लिपर में जा रहा हूं कुछ काम होगा तो बुला लिजेगा मुझे सुन मेडम का ध्यान रखना ठीक है मामा क्या चाहिए क्या हुआ क्या हुआ मेडम मैं आपका बहुत बड़ा फैन मैडम आपकी आखरी मुवी पूरी भीगने के बाद चाता क्यूं सुपर मुवी है मैडम क्या किरदार निभायत आपने क्या एक्टिंग की थी मैडम हलना मच गया था मैडम डीवीडी पर थियेटर में ऐसे बीस बार से ज्यादा तिक अबर धिया मैं एक चब और हो भी कर रही हो असिस्टंस घंट सरोजा तुमा कि से बात कर रही हो बैंट्री वाला है बॉलाओ बुलाओ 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 बॉलाओ ब्रेक्फिस्ट मैनी में क्या है इडली पॉंगल पुरी वड़ा ब्रेड ओमलेट के लॉग्स मिल्क मेडम और ले लो एक पॉंगल वड़ा और एक पुरी भाजी एक पुरी भाजी ब्रेड ओमलेट ब्रेड ओमलेट मेरे लिए इतना काफी है इन लोगों से भी पूछ लो कि इन है क्या चाहिए इतना काफी है मैं भी डाइट पर हूँ ना हाँ बोड़ी फिपनेश इंपर्देंट मतलब 11 बजे आपको सूप नहीं चाहिए सूप भी है हाँ सूप है बड़े बड़े पकोड़े हैं हमारे पास समोसे बनेंगे कटलेट मिलेगा क्या भी मामी के लिए नहीं मिलेगा चार बजे मिलेगा कटलेट भी है तो एक काम करो पैंट्री मैनेजर को बोलो हेरोईन शीशा को कटलेट चाहिए उसके लिए स्पेशल बनवा कर भेजें अरे मैडम वो मैनेजर खूसट बुढ़ा हुए मैडम पागल है वो कौन है वो मैनेजर उसको चोड़ी है मैडम ओल फेलो आपको कटलेट चाहिए ना मैं बना कर लात मुखी बार-बार बुलाओंगी हां तेरी तो सरोचा तुम मुखी का नंबर ले ले रही हो ना बोलो बोलो ना 916 677 तुम और मैं दोनों हो जाएंगी एक हां तुम और कौन 3411 तुम्हारा नंबर मैं कॉल करूंगी पर मैं उठाओंगा तब ना पालतु नंबर में उठाता नहीं हो नोट कर लो बोलो ट्रिपल नाइन फो टू एट सिक्स एट नाइन वन नाम रोजा है रोजा यह यह क्या राजा क्यों टाइब कर रहे हो ओंगी फोन में फोन में लड़की का नंबर शेप करके रखते हैं तो रात को लड़के लोग नंबर निकल कर मस्ती करने लगतें इसलिए और इसलिए और यह कुट्टा चिंकी यह मन कर रहा है ऐसे ही प्यार करता रहूं। रोजा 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 रॉजा रोजा रोजा र... अनुखी कुमार? सौरी सर। जब तक वो स्येटनी हो जाती तब तक चपल सरी मारो गे तो चलेगा। पेटा उसे मिले मिला सर क्या बोला आपने जैसा बोला ना ऐसा ही बोल दिया और बोलो मेरे बारे में बोल बोलकर तुम जो बिल्डप क्रियेट करोगे तब हीरो की एंट्री जो है ना और भी मस्त हो जाएगी करोगे ना अल्रेडी क्रियेट करके आया हूं सर और क्रियेट कर rånलइं शर्णा क्या क्या बना रहे हो त्लसी क्या पना रहे हो और स्कूर निकाल इस बीच कि ठीक उते चिरी आपकोर त्याल की होर त्यूंग और शिऺ के लिए और रहholes वाली के लिए हैं और एक लड़की यह वहां ओ यह बात मास्टर क्याप्टन तीन कटलेट और एक हार्ट शेप्ट उसमें तीर भी मारूंगा कैप्टन वह मैं मार दूंगा तुम बस तलो अरे भाई श्रीशा को देखा क्या बताना कैसी है सेलफी ली क्या श्रीशा को छोड़ना यार उसके साथ एक लड़की थी हाँ वो पागल मोटी जिसके पास कुट्ता रहता है वही न चलिकल क्या हुआ या क्या क्या हुआ या तुझे आज कल सच सुनके गुसा आता है ना क्या सुनेगा बात मैं यार श्रीशा के साथ एक और लड़की आई हुई है वो सली भी पेस वाली एक दम खूबसूरत अच्छी है समझा उसको जब से देखा है तब से कितनी लड़कियों को क्रॉस करके आया हूं लेकिन यह अंदर तक घुसकर ऐसे तबला बजा रही है क् है नाम क्या है उसका भालू है उसका नाम गउरी है एसपाइ में किस दिखाए नाम क्या बता है सरोजा उम्र करीबन 19-20 होगी बेचारी क्यों चोटी उमर में शादी हो जाएगी न किसी और के साथ वै गोर क्या रहा है तेरी किस्मत ही है काये की किस्मत हा बलो बड़ी माई जावेद तेरी बहेर पासी लगाने चारी है रोनी को फोन दो तेरा बहियो बात करना चाहता है बात कर बात कर रोनी रोते हैं बैटा क्या हुआ तुमें बहिया मुझे जो लड़का देखने आया था मुझे नापसंद करके चला गया वो खुद बंदर जैसा था अगर उसे ही मैं पसंद नहीं आई तो किसी को मैं पसंद नहीं होगी मुझे शादी नहीं करने मेरी बात मान तेरी शादी होगी नहीं होगी बैया मेरी किस्मत ऐसी है इस जद में मेरी शादी ही नहीं होगी, यही मेरी किस वदी, रोते नहीं बेटा रोनी, तुम एक नट रुको, मैं किसी और को फोन दे रहा हूँ, वो बोलेंगे कि तुम मुने पसंदो, उसके बाद देखना आप, कितनी जल्दी तुम्हारी शादी होती है, जोती शेया है, शेया उससे भी बढ़ कर रहा है, एक नट रुको, मेरी ताओ जी की बेठी है, उसकी शादी नहीं हो पा रही है, मैं शादी बादी नहीं करूंगा, और तुमसे नहीं कर निया है, उसकी शादी करवानी है, बस एक बार उससे बोल दे, कि वो तुझे पसंद है, तेरे पहल पकड़ रहा हूं बचा दे याद प्लीज बचा दे उसे ठीक बोल दें उसे एक प्रट बेटा मैं स्पीकर ओन कर रहा हूं यहलो बात करो हलो मुझे तुम बहुत पसंदो दीदी लड़के माली वापस आ गए रोईनी बहुत पसंद है उन्हें जाविद भाई ने बोला था तब ही मुझे भरोसा नहीं हुआ था प्रट बाई यहां पर लिना मीना टीना माली दी कई लड़के की शादी नहीं हुए है तुम एक बार यहां कर सबको पूलागे कि तुम्हें वह पसंद है तो सबकी शादी हो जाएगी जरूर आना बही यह लेकर आए उन्हें प्क्का लेकर आउंगा जरूर लेकर आउना कमाल यार तुभी मुझे भी यकीन था कि बात ऐसे बन जागी तेरे कहते यह बाई यह ट्रेफ का तुमने के बाद यह बार काहों चलना मजाग सूझ रहा है क्या तू देख ले ना इस ट्रेन के चन्नाई पांचने से पहले उसे पटा कर दिखाऊंगा आरे तू भी नसीब तो देख तेरे बोलते ही एकदम अन्देरा हो गया भाई वो लड़की तड़ा में उतर जाएगी क्या हुआ भाई सीरेसली प्यार करता है बाकी लड़कीों के बारे में बोलते समय भी मुझे एसास हो जाता था लेकिन इस लड़की को देखते ही अन्दर रजीत से हैसास होता है लेकिन शब नहीं निकल पा रहे हैं ऐसा ही ना तब तो यह पक्का वाला प्यार है मैं मदद करूँगा तेरी तू कैसे मदद करेगा फुल्फिल के साथ शारी पेश करता हूं वही लिग क्यों से देदे छोड़ जुपकर देख बाई यह का हाँ थो शोड़ी चोरी वापस से चोरी लिखना है यह बीच में भाग बोला करा डिस्टर बहता है यह ठीक है ठीक है चोरी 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 तुझे कभी गाली दिया मैंने आज मजबूर मत कर चल जब आब आख चोरी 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 एक चीज बार-भार बोलने से है यह जा ऑर यह से लूनितों घुल क्योंने kein भाइँ क्या है हाट इससे पढ़ जाएगी वह सिखें दिशाया हों महसब त् lesi ग्र्डडाश कि बोल कर देना है् जाבר के लौकर देना मेरा दिल बोलकर देना अगर उसका दिल inhib crest हम उत मैडम आपने जो भी अपनी नई वाली फिल्म में गाना गया था ना उसके लिए कितने टेक्स दिये थे एक एक लाइन 5-6 टेक में मैं तो कोई भी सौंग बस एक ही टेक में गा सकती हूं वो सौंग है ना उसके दूसरे अंत्रियों में जाने मन वाली जगा पर थोड़ा सा सुर गया है बस है ना वो आटो ट्यून कर देंगे तो अपने आप ठीक हो जाएगा तेरे बेसुरे गले से निकला हुआ गाना भी ठ ठीक है मिलेंगे तो बोल दूँगी आपके लिए मैं खास बना कर लाया हूँ मोर पैंट्री यह क्या है कटलेट है वो तो मुझे भी दिख रहा है बाकी सबको राउंड शेप में दिया मुझे हाट शेप में क्यों दिया अब एक ही तो हाट है तो सभी को थोड़ी दे सकता हूँ इसलिए सिफ आप के लिए इसमें यह तीर क्यों बनाया हाट बिना तीर बस वही तो बोला अगले साल से में इस फर्स क्लास में तो फ्लाइट में जाओंगी तब तुम देख लेना फ्लाइट में जाओगी तो दिखेगा फूट बोर्ट पर खडी रहोगी क्या मैं उसके पंक पर बैट कर जाओंगी तु यह जा अरे आइसे लट रखने से अच्छा क्या अच्छा है आप तो शोले के संजी कुमार लग रहें सर आप मुखी मुखी क्यों कर रहे थे सर देखो मुखी कुमार मेरा स्टुडेंट है मेरे दिल को कटलिट के शेप में लेकर गया है उसे देखकर श्रीशा मिलना चाहेगी बुरा नहीं माने तो एक बात बोलू ओ नहीं सर वो हिरोईन है अपनी जिन्दगी में पता नहीं कितने बड़े लोगों से मिली होगी वो उन सब को छोड़ कर वो आप से प्यार क्यों करेगी उसका दिमाग नहीं खराब है जल रहा है तू हिरोईन को तो हर कर देगा चपल खाएगा तूसके मुकी कुमार क्या हुआ सर कब से मैं इंतजार कर रहा हूं चल जड़ा हिदरा इथरा इपट यह क्या आतादिल यहां पर है उनका है यह आपको देने को बूली है शीषा बूली है उनकी मां उनकी मां मेरी उम्र बताई उसे पीना के तो पर उसकर आगया है कभी हार नहीं माननी चाहिए कुरियर बॉय तु परिशान क्यों होता है सब्सक्राइब काम करना यार काम कर यह दिल है मेरा यार उसको दिवाना बना दिया बना दिया ना नीचे गिराए भी ना ठीक से बनाना सर आप अपना दिल बनाई ना सर बना दिया बेटा लोकिंग नाइस ना थैंक सर यह क्या बेटा तुम मेरी मदद कर रहे हो ना तो थैंक तो मुझे तुम्हें बोलना चाहिए ओके सर इस बार बिलकुल उसे दे ना बेटा इस बार क्या बोल कर दे दूं सर वही कुछ फट से बेटा सर ऐसो से कंसर्ट करने की ज़रोत है नो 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 क्या बोलका दूं तुझे प्यार हो गया ना हो गया कुछ सूज रहा है ना तो बस वही बोलकर तो देने वाला हूं लाज जबाब बेटा हम जो बात करें वह बिना जाने हास रहे है यह लोग बागल है पागल बागल है तो यह लोग तुम्हें कंफूज कर देंगे हाठ ठंडा हो रहा है तुम लेकर जाओ ठीक है और इस बार तुसे जरूर मेरे लिए पटा लेका जानता हूं रास्ता दे बोला बेटा ज अब बोला बता है सूप है, घुल गया, है, सूप को अच्छे से मिला कर पिना तो पूरी ताकत से गाली दे सकोगी, जैवे दक्तर सर, बोलिये न, क्या बात है, एक सवर्दस शैरी आ रही है, जरा सुन ले न, यार, राइटर साब, आप मुझसे पूछ रहे हैं, अपने राइटर साब है न, लेडिसस चावी दक्तर साब, हैलो, मुखी, हाँ, मेरा खास दोस्त है, क्या हुआ सर, डाउट है क्या, डाउट, सर, यहाँ बहु जो शैरी सुनाएगा, मैं सुनूगा, तु बोल रहा है, सुनने को, मैं तो शैरी बोल गया, तु होटल में बैट कर सुनेगा, तब भी तुझी कुछ याद नियागा, हाँ, सर, एक मिनट यार, जुल्फों के गर्म साय में, सर, क्या बोल रहा है, थोड़ा यूजूल लग सुनेगा, सर, यह तो पहले ही आचुका है, अगर अच्छा है, तो एड़ कर लीजिए, मैं कल मारू क्या, सर, अपने बीच क्या धन्यवाद, सर, तु मेरी सुनेगा या नहीं, सर, इतनी जल्दी दूसरी शैरी कैसे, सर, पहली का सुनाई, ठीक है, सर, मैं लिखने के बाद बोले तो छे महने पेले ही जैसे तुम आ रही हो ना, इसी कमपाट्मेंट में जावे दक्तर जी दिली से नैशनल अवाड लेकर वापस आ रहे थे, तब मैं ही उनको बार बार सर्वीस दिया करता था, एक बार सर्वीस देते वग मैंने देखा तो वो एगदम से परिशान ह इसे ही हमारी दोस्ती शिरू हुई थी, वो जब भी फस्ते हैं तो मुझे फोन करते हैं, इतने ख्लोस हो गए आप तो नो, आजकल खड़ी-खड़ी परिशानी होती है, काम भी ठीक से नहीं होता है, सर का, अभी भी देखो ना, सर कहने थे जुल्फों के गरम साय में, मैंन जान होगी, तो मुझे भी कोई गाना गाने का चांस, तो तुम्हें सिंकर बनना है, सिंकर बनकर फिर, अभी तुम्हें जावे दक्तर जी से बात करनी है, बस यही ना, अभी तक सोचा नहीं है, सर, लिखते ही भेज दूँगा, सर, अरे, तू क्यूं सूच रहा है, यहां जावे जी अपनी पहचान की एक लड़की है, नाम सरुजा है, बहुत ही खास है, उसको सिंगर बनना है, तो मैं उसमें क्या कर सकता हूँ, जावे जी, आपकी तो प्रीतम जी, एयार रहमान जी, ऐसे बड़े-बड़े म्यूजिक डारेटर की साथ पहचान है, सर, इसलिए थोड़ा इसकी भी हेल्प कर देंगे, तो सर, लाइफ बन जाएगी, रिक्वेस्ट कर रहा है, मुझसे, समझ रहे हो नो, सर, हाँ, समझ गया, मुखी, वही ना, हाँ, वही सर, पहुन दे उसको, हाँ, बात करो, जावेद सर है, हाँ, हाँ, बात करो ना, हेलो, जावेद अ हाँ, सर, मेरा टैलेंट, सिर्फ मेरा टैलेंट देखाँ, सर, काप्टन कॉरिंग माइट टू, कहाँ हो, ओवर, रहमान के घर से बुलावा आया है, लगता है तुरंचाना होगा, तर असल एक गाने पे चर्चा करनी है हम दोनों को, कल शाम तक उनके साथ ही रहोंगा, जाँ, अपने मुखी के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, क्योंकि दोस्त ही सबसे बढ़कर होते है, जरा मुखी को फोन देना तो जावेच सर की आवास ता देवानन जी से कापर जलती है अच्छा तो जावेट जी सुना ना आपने आपकी आवास इन्हें देवानन जैसी लगती है है सेट और यह तो भीकारना चाहता है वह हां रखता हूं सर भिछता हूं सर ओके रखता हूं सर मुझे तो याकीन ही नहीं होड़ाहां कॉनसे गान का मादम क देखार हुआ एपलां सम्सानी वेटक है इंडियान ने रहां पैसटन रहां नहीं पैस्टन रहां देल कि अधाओ है यह जगहाँ ठीक है अ ठीक है चलुक तेरा हुआ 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 हु से सिंगर हो वो क्या है ना आवाज थोड़ी अजीब सी अलग सी निकल रही थी इसलिए वो शूटिंग में अलग अलग जगह का पानी पीकर तोड़ा सा खराब हो गया है तोड़ा सा हम स्कूल में सब मुझे कहते थे कि मेरी आवाज चित्रा मैडम जैसी है चोटे-चोटे प कैसे भी कल तक भीजना ही है और तुम तो दो बज़े तक उतर भी जाओगी उसके पहले कैसे तुम्हारा सूर सही करूं कैसे सिंगर बनाओं इलाइची और काली मज़ डाल कर तोड़ा सा दूद मुझे मिलेगा थोड़ा क्या बहुत मिल जाएगा तुम्हें वह पीऊंगी लोग कैसे मरेंगे देखना सरूल मरेंगे ओहो बहुत टाइम हो गया है मैडम ढून रही होंगे मैं चलती हूँ तुम दूद ले कर आओगे ना अरे तुम टेंशन चोड़ो मैं लंच टाइम में दूद के साथ आता हूँ बड़ी लाईच और कले मुझ डाल कर लागा डाल क्या हुआ हूँ ट्रें नंबर 1 1 0 1 5 DC Express is now arriving at the national award for the best female playback singer of this year 2016 goes to Chitra Goshan hey maim am i make a please my my make chega meet me ok maim I'm a call then yeah when the Central minister लेकिन सिर्फ खाना फॉर्ति के लिए मैं सोच रहा हूं कि रिजाई करतो आपके लोगे तो बेरे लिए कैसा क के विर बाइ यहां पर सोने कर नहीं चल जाजा जा जुमें यहां देख गुमें है यूझ को है पाधली यहां है अच्छाइं को फोन है का लिए समझानी सरे मुखी खोला अब शिंद्र से जिए हैंबू हरा इसे लिए अधिदी करो तुर से एक शिल्ला क्यों रहे है इतनी जोर जोर से जोगर आ सर सर वेंडर सर कोल्डरिंग कॉफी टी कुछ पिए गर्मा करम कॉफे ले करा ओके सर सर लंज टाइम में कॉफी आपके लोगे तो मेरे लिए ओके सर खाने के बाद तुन्हें दवाई खा ली थी ना नहीं खाना भूल गया कैसे बूल गया तुछे पता है ने दवाई खा थोड़ा आपकर तो आप यहां काम करेंगे तो फिल आराम कैसे कर लूँ नहीं दवाई समय पर नहीं खाएगा तो तुझे दुझे ही होगी न और पिर ह जाना पड़ेगा एकी बात बार बार क्यों बोल रहा है एक्सक्यूज मी सर में कम अधर आई गए आजए सर गॉड मॉर्निंग सर आइम पैंट्री मैनेजर चंदकांत इंडियन रेलवेज में बेस पैंट्री हमारी है इसकी एक ही वज़य है वह हुँ मैं ऐसा सब बोलते हैं सर कुछ लोग बोलते हैं सर यहां कोई भी वी आईपी आए तो मैं खुद आकर सर्विस देता हूं सर क्योंकि यह विंडर लड़कों पर भरोसा नहीं कर सकते हैं सर ना सर आपको जब भी किसी चीज की जरूरत हो तो आप मैं बुला लूंगा थैंकि सर लेकिन तुम मता नहीं इस लड़के को बेजना सर तो फिर मैं बन करके चलते हैं सर फ्लास्क फ्लास्क हमेने चलता हूं सर चलिए देखा ना देखा अरे वह वाला देखा नहीं कितने इंसान से चोटे की तरह काम नहीं करवा सकते इसलिए प्यार से बाहर बेज दिया इनकी तरह ब्राट वाइट ओपन रहना चाहिए यह सब बड़े गिफ्ट होते हैं तुम जैसी नेक्स जेनरेशन को समझना चाहिए यह सब छोड़कर तुम्हें बुलाया मुझे बाहर बे अच्छे से देख देना सब्सक्राइब तुम कारो मैं टीटी है पैंट्री मेनेजर मैं आंटी मैं आपको सूचकर नहीं आए था मामी पता नहीं कौन है यह सोड़िए यहां पर स्टूपिद चैलो दिमाग नहीं है क्या इस प्रिस तो बेए श्रीशा जी आप मुझे गलत इसा करते हैं क्या पदमाश कहीं का पागल है माजी प्रजिया सब्सक्राइब तूने सब कुछ ओपन करकर दिया सार आपकी ने कहा था जो भी करो ब्राओडली वाइडली ओर उपनली करो वह तो मन की बात की बारे में कहा था सॉरी सर आपकी आखों में हवस की प्यास क्यों गार्यार यहां यहां जो हुआ किसी को पता निजाना चाहिए इस झाल चलते हैं ांतों कि चिंकी यहां क्या कर रहे हुट क्या है नहीं तुम्हारा नाम क्या क्या है चित्रा घोशाल बनो यह मैं चाहता हूं लेकिन इस तरह किसे से भी बात करते घूमगी तो गला और भी खराब हो जाएगा अभी चावे दक्तर जी से बात हुई थी उन्होंने रहमान जी को बता दिया है दूद तयार है तुम तयार हो जाओ मैं बस मेडम को खाना देखर आती हूं क्या उपकुवास कर रहा था उसे सर वेज मिल लेंगे या नॉन वेज में बात कर रहा है तो बीच में क्यों बात करने का टाइम में नहीं है मेरे पास अभी तो पस खाना ही मिलेगा जहां बोला वहीं पोस्टिंग कर दिया ना सर वेज मिल या नॉन वेज मिल पाटी इस लड़के के जैसी होनी चाहिए चोटी सी ही गलती थी लेकिन उसे विसाफ कर गया और एक तुम लोग हो हमारे स्टेट की लड़के को तू ऐसे पठा लेगा सर आप क्यों इस तरह ये स्टेट वो स्टेट की बात कर रहे हैं हम सब तो अलवेज ब्रदर्स और सिस्टर्स हैं सर तो लड़की तुम्हारी बहन लगती उसकी बहन मेरी बहन है तो सरिष्टा हो गया तेरा हो जाएगा तो ना नहीं करूंगा नहीं मतलब हम किसी काम से पीछे नहीं अटते ऐसा कहा सर वो देखिए डी कैबिन में शिरिशा आ ज लड़कों से पूछ कर देखना क्या एक्टिंग करती है बता देंगे लेकिन क्या है ना उन्हें सिनेमा में काम करने का इंट्रेस नहीं तो हमारे लोग भी कुछ कम नहीं है सर बड़े लोग है तुम्हारा मिनिस्टर बड़ा अदम है ना लेकिन उसकी सुरप्छा के दिए की चीफ कमांडर नंद कुमार है साउथ को है समझाना सर हम भी ढड़े हैं ना सर फिल्मे तो देखते हैं यहंगे आप हैप आपके शहरों में भी ??? हमारें सूपर्स्टास हमारें स्टेट के हैं और अबलेहं सेलफी है ना लेकिन काम तो हमारे स्टेट में करता है ना वह बा यह कोई खिलोना लगता जो तुसे चुकर देखेगा तेरे बसके चीज नहीं है तेरी तो चाहे इसके लिए बढ़ाई किया ट्रेनिंग लेकर एसाई बना कमांडर के सौ दिन कैम करके गन हासिल की है चुए गर सर मोबन रख तो कोड़ी का चाय भीचने वाला बेवकूफ तेरा चेहरा देखे ही घीना रही है मुझे तो पुल्टी आ रही है क्यों सर क्यों सर सौप नेवले को क्यों पसंद नहीं करता इसका जवाब है तरे पास तू बस मुझे पसंद नहीं है यूर जश्ट सर नहीं सर बुरा लग रहा है सर जैसे तैसे अपनी जिन्देगी ट्रेन में गुजार रहा हूं ऐसा क्या गलत कर दिया मैंने सर अगर मैंने कुछ गल्दी किये तो माफ की घीनाती है तेरा चेहरा देखते एक घीनाती है तुझा तु इस तरब सर्विस के लिए मताना अप पेंट्री मेनेजर ही आकर सर्विस करेगा सर ने बुला कौन है बेटा वो बाहर खड़े हैं सर बुला उसे सर बुला रहे हैं सर आये सर आप यहां कर बैठिये मैं वहां गन पकड़कर खड़ा हो जाता हूं क्यों भाई मेरे लिए डाल कॉन लाएगा क्या यह भी मैं खाना खाकर चेक करता हूं तो आपके कहने का मतलब है कि अब मैं आपका जूठा खाऊं थिस बात की गर्मी है तुम्हां मुझे लगता है कि तुमने यह सोच कर रखा है कि जो मच्छी मटन मिनिस्टर के लिए आएगा वो तुम खाओगे सर मैंने उस एंगल से नहीं ब बॉच्मेन भी हमारी इजट नहीं करता है बेटा तुम ज़रा दस मिनट बाद आना ठीक है सर आता हूं सर तुने मुझे फसाया ना नहीं सर शब देख बीच की तरह होता है सर हम अच्छा बोएंगे तो अच्छा होगेगा और बुरा बोएंगे तो अपर आपको इतनी जल हाँ चलते हैं चलते हैं कि ट्रेनिंग के दौरान हमारे बैच के दो आदमी मिस हो गया लेकिन हकिकत में वह मिस नहीं हुए कि क्या का इसने मुझे भी समझ में नहीं आया दर्वाज बन कर लेते हैं कर दो और एक लास दूर पियोगी नहीं नहीं काफी है थ्रोट ओपन हो गया अब देखना कैसे अच्छा कि कैसे आई बुजूर्ग को आखरी थी इतनी अच्छी आवाज है ना बहुत ही अच्छी है यहां बहुत से बुजूर्ग हैं एक साथ मत भीजो एक एक करके भीज़ेंगे मेरे चार बज़े के स्नाइक टाइम पर आने से पहले तुम्हें कुछ गाना नहीं है कसम खाओ बस एक बार वादा करो मैं आता हूँ वह कमीना ऐसी बोलता रहता है छोड़ना रो क्यों रहा है तो भी यह तुछ चोड़ने के काम करने के लिए पागल जैसी नहीं, चल उसको पागिली बना दो, उसी कामकार के जोना, कम पैसे में यहाँ नहीं मिलते हैं, जाओ, जाओ, सही, बोल, बोलो, हैच्छे वन में मिनिस्टर को वेज सलाट चाहिए, सर, एटू और एट्री में सर्विस सही नहीं है, पैसेंजर्स यह कंपलेंड क सब्सक्राइब कर रहा है सिंगम सब्सक्राइब को छोड़ कर तू क्यों मर्डर केस में इसको अरेस्ट कर नाम कोई बात कर रहा है सब्सक्राइब कर दो अरेस्ट करो और थर्ड डिगरी पनिश्मेंट स्टार्ट कर दो क्या है सर मेरी बात क्यों नहीं समझ रहा है सर मुझे चोड़ती हैं सब्सक्राइब को यह मेरी स्क्राइब नहीं यार व्सीम खान वो रहा हूं आप कौन से का इस से एक्सप्रेस में आर्डी एक्स और टाइम बॉम रख दो उसके लिए उस चंद्रकान ने मता कर दिया थो उस चंद्रकान के सिर पर बंदुक रहकर गोली माल तो क्यों यूज कर रहा है सर्श यह बाव्म कियो डरने लगा मैं क्यों डरने लगा है मैं क्यों टरने लगा हूं यह लो बंब रखेंगे मेरे में पास भी दिमाग है मैं खुद ही बांब रखूंगा मतलब बांब रखेगा मर्डर केस प्लस बांब केस है 407 इसके लिए तुरंट शूट एट साइट का ओडर दे दो साथ मैं टीवी और पेपर वालों को भी नहीं रखूंगा मेरी बात नहीं सुनेगा तो गोलियों से च किसी तरह अपनी गाड़ी चेला रहा हूं अब मैं कैसे आपको समझाओं कि तो आप कौन सा गाना सुनना चाहेंगे सुमीर पटेल जी ग्रीन एफेम मुझे कभी खुशी कभी गम से बंदे मात्रम गाना सुनना है अरे मैं सुनील पटेल नहीं हूं यारे मैं सुनील पटेल मैं ज़रूर होगा मैं तुम पर चिलाया इसलिए टॉर्चर कर रहा हूं मुझे सर मैंने तुमसे क्या मंगाया था वेजडाइस सर वेजटेबल सैलेड नहीं सर आपने वेजडाइस ही मंगाया तुमारा मतलों मैं जूट बोल रहा हूं तो पहर में मुझे खाना खाते वे मैं देखा था ना अभी फिर मुझे चावल खिला रहे हो भुखर देखता हो क्या मैं तुम्हें क्या मांगा था मैंने वेजडी मांगा था सर आपने गलती करने पर माफी मांगनी चाहिए उल्टा तुम आर्ग्यू कर रहे हो सौरी सौरी बोल दिया तो हो गया जो काम कहा जाया अगर नहीं कर सकते तो क्या जग बारने के लिए यहां हो सरा क्या सर क्यों क्यों कर रहे हो तुम मेरे लिए ही काम करने आया है ना गौर्मेंट के लिए उसको बाहर जाने को बोलो बाहर जाओ जाओ अगरे पहले तो वसीम खान बोल कर उसकी हालत खराब करती थी यह इस पी सिंगम का नाम लेते हैं उसकी तो और हवाटाइड हो गई हमने तो यह बार करोगे तो मुझे भी बुलाना अब में गरना का सकते हूं तुम भूलोगी ही नहीं है हस क्यों रही है बोल क्यों हस रही अगल नहीं है क्या उसे लात क्यों मारी है सिर्फ उसे ही नहीं तुम तोनों पर लात मानूंगा मैं यह सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं क्या बोल रहे है क्या बोल रहे है क्या बोल रहे है पता हूं तुझे तो कौरी का चाय वाला है नहीं मुझी आप हच जाए सर आए तुम इतना दर क्यों रही हो वह कर क्या लेगा तुम्हें बहुत दर्द हो रहा है कि मारा ना उसे उसे देख रहूँगा अब तुम जाओ मार दिया यार उसको ट्रेन थी इसलिए छोड़ दिया वरना मार ही डालता मैं उसको एक लड़की की वज़े से किसी लफड़े में मत पढ़ना तड़ा के बाद वो अपने रास्ते तू अपने रास्ते ऐसा किसने बोला तुझे अब वो ही सब कुछ है मेरे लिए मतलब तु सच में प्यार करता है तो क्या तुझे एक हेल नज़र आ रहा है दोस्तों देवराज सराज रिटायर हो रहे है ये फिर चालू हो गई उसलिए हम लोगों ने यहाप पर उनका विदाई समारो रखा है बदाए यसे है जब तक उसकी आवाज नहीं सुनी थे तब तक ठीक था अब उसकी आवाज सुने बिना रहा नहीं जा रहा है अब मुस करना नहीं है अपनी आवकार जाने बिना किसी से प्यार नहीं करना चाहिए सुन प्यार के बारे में बोल रहा है कुछ भी सेट सिच्वेशन में एक छोटा सा शेवर क्या हुआ है पिछले 35 सालों से इस रेल से जुड़ा हुआ हुआ तो थोड़ा आजीब लग रहा है पर चैन से रहना है तो अपनी मा के पास चली जाओ मैं क्यों जाओ हो गया ना तुम जाओगी ना मा के साथ एज्जेस्ट करोगी बस हमेशा मेरे सर पर पैटकर जगड़ा करती रहोगी बोलो मत करके दिखाओ तेरी बच्ची के साथ मर जाओगी फोनक फोनक तेमाग खराब कर कि रखती है कि अब बोल ना बेटी दवाया खाली ना आपने अब भूल में कितनी बार बोलना पड़ता है आपको अब अभी खाये अब थीक है पापाईज ऑन डूटी अब मैं फोन काड़ता हूं बात नहीं कर पाऊंगा हां बाई बैटी बाई बाई क्रेन नमबर वन वन जीरो वन फाइव गाड़ सिंकल क्लियर करो कर सेड्र करो कि अब आंब प्यार करके देख तब तुझे पता चलेगा उसका दर्द क्या होता है मिस्टर मुखी कुमार हो गया ना पानी अब समझाया प्यार का दर्द क्या होता है इसलिए दूसरों का प्यार खेल समझने पर खुद का प्यार खत्म हो जाता है आपने जो किया था वो प्यार था तो कुछ उल्टा सीधा निकल जाएगा मेरे मुझसे मुखी कुमार सॉरी सर इट्स ओके बेटा मैं तुम्हारी सारी बाते सुन रहा था तेरा प्यार सिंसिर है इसलिए फिकर मत कर वर्काउट होने तक मैं तुम्हारी मदद करूँगा है पी ना थेंक्यू सर मुखी एक मिनट मुझे अपनी आउकाद समझ में आघी है शेह साम मुझसे नहीं पटने वाली बट रिस इसकी मा को अगर उसकी मा को तो किसी तरह से मेरी पटा दे तुझसे हो जाएगा बिटा मुझसे हो जाएगा आपसे हो पाएगा क्यों नहीं होगा बैटा तेरी तो बताता हो तुझव क्या दूद रहा है अभी मुझे चाहिए कुछ तो इस तरह बात करता है तो तो इस तरह बात करता है तो तक भाग रहा है इतनी रात को आंक में छोली खेल रहा है मैनेजर को पता चलेगा तो गुस्ता होंगे यह सब मैनेजर की वज़े से हो रहा है अरे सो जाओ सब मुझे बचा लो बेटा है दू भी चुप चाप सो जाओ तू अभी तक यही है क्या इस प्रेंट जा रहा हूं मैं जोड़ा ना मैंने खा लिया है मुझे पता है तुने न ठाह से त्याओ कंशन में मोर्य नंहीं और अटेंशन कॉषंचन आजीव है अब यं Altना डाला हुआ है अटेंशन पर कॉषंचन बोल रहे हो क्या हो गया तुम्हें कब से देख रहो तुम काफी अजीब से लग रहे हो आज सारी सर फैमिली प्रॉब्लम क्या फैमिली है हम पर भरोसा रखे पीछे इतने लोग चल रहे है रेस्पॉंसिबिलीटी नहीं है ट्रेन में चर्थे फोन आफ कर देना चाहिए पता नहीं क्या सॉरी सर अव्याफ कर जल्दी करो आफ धर्द हो रहा है किया क्या है क्या है क्या है खाने के लिए कुछ गरम मेले का मैडम ने पूछा है गरम चाहिए अभी तो मैं ही गरम हुछ चाहिए पूछ कर आओ हमें हैं दो ऊं पूछकर राछी के ट्रेंटीं में होना उस कि दो Κाहा है उस नहीं मंदो हो गया है वो मुझे मारने के लिए उताम वह मारने के लिए उतामला है वह बुढ़ जान Medi मुखी कुमार, वहाँ होगा वह, उसको मत बोला कि मैं यहाँ हूँ, बैठी, उसकी मां से उसे इतना लगाओ है, नहीं रहने दो, तुम जाओ, यह जाकर उसे मत बोल देना, पता नहीं मैं भी क्यों बखबख किये जा रहा हूँ, सर, क्या है रहे, यह लड़की क्या पूछ तुम सब को कमारने वाला हूँ, यह पूछ रही थी, तो आपने क्या बोला उसे, मैंने बोला कि मैं तुम सब को एक साथ उडाने के लिए स्टेंड में बंब लगाने वाला हूँ, मुखी, मुखी, इठर की यहीं पर है, नहीं आप उसे डर लगता ना तुझे, डर ना, उ अच्छा, तुम्हें देखना का मन किया, तो आगा, मेरा मनाज बहुत खुश है, एक गाना गाओं, अभी कहा था मन में बहुत खुशी है, तो फिर गाना क्यों, अरे यार, जब ही मेरा मुट करेगा तो गाओंगी ना, क्या मुट? गाने का, क्या हुआ? यहां भी थोड़ सूपब, अडिया अच्छा है, यहां की लोगों को उपर भीजने से अच्छा है कि हम खोदी उपर चले जाएं, नहीं, उपर जाकर ही गाता है, मजाक है क्या, चलती हुई ट्रेन पे चड़कर कोई गाना गाता है, मरोसा नहीं होता, तो इस वक्त तुम्हारे पास आकर यह में आउना बेखती है, तो खड़ी हो जाओ, मार तूक नहीं अख.. जून्य कुमास्तु, क्या हुआ यह वा तुम्हें, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं बोलो, दवाई तो खाली नहीं? था खाली है जो मार दूगा मुखी तुम देखनार कितना अच्छा गाउंगे गाउंगी जलो यहां से चलते मुखी टर लग रहा है मुखी चलो यहां से चलते चैंडबबा कि तीकेन होगी आठ्सव नो रुपे की देदे मुझे तो फिर ग्यूंदिया मजाक मत कर मेरी गन दे दे मुझे गन वो तो तेरी नौकरी है न गई क्या देख मजाक मत कर बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगे फुली लॉडड़ेट थी लॉड़ेड मतलब उस बंदूप में गोलियां भरी हैं क्या मतलब कोई भी निकाल कर किसी को भी ठोकेगा तो नाम तेर तब क्या बोला था तू दोनों को कुली मार देगा क्या बोला था यह मार के फेक दोंगा मार के फेकेंगा इस पर हाथ उड़ाता है कर गल्ती हो गही अब देन disciple sorryedlyar है क्या sorry मैडम से सर का तव कि बोलना ए उर्ड़ सोरी एएझ ये क्या था अच्छी तरह से WiFi करके हस्ते हुए बोल हस्ते हुए वो केसे भूलना हं को सारी एहे एहे क्या गर रहा है थुथ कैसा बोलने कि बोला आपास बिस. चैन्सा बोल बेखा न चिसे तो देखकर ही गिनाती ए हँ मुझे तो दीदो है पुछे क्यों करता है तो गन वापस नहीं करनी है न सोचते हूं देखते हैं अरे मुखी मुखी चित्रा खुशाल कि मुझे क्या पता है सुनो सुनो और तुम हो कि उसके साथ मिलके मुझे इस तरह से इंसानियत में अच्छे इंसान और बुरे इंसान होते हैं रहे बुड़े बुड़े जुट कुल मिलाकर दसा जोग फ्रॉड हो यह भी ना चिक-चिक कर रहा है यार मुखी मैं तु सेतना रिक्वेस्ट कर रहा हूं ठीक है दे देता हूं एक घंडे के बाद आकर ले ले ना यह तरडा में उतर जाएगी उसके बाद दूगा गन आने के बाद तो फिर से शुरू हो गया अरे यार इतना बोल रहा हूं तो भी समझ में नहीं आ रहा है जल्द बाजी मत करो यार रिकॉर्डिंग के लिए उपर जा रहे हैं कोई आया तो कहना हम उपर हैं और अचानल माजी आ गई तो माजी आ गई तो क्या मैडम जी पैंट्रे से कुछ लेने गई है ऐसा बोल दे मुखी अभी भी कम नहीं हुआ है चलो ना मुखी मुझे तो लगता है मेरे सिंगर बने से पहले तो मुझे माटा रोगे तुम सिंगर बनने के बाद सभी को मारने जो वाली हो क्या कुछ नहीं तुम आजाओ अरे मुखी मेरा हाथ पक्रोओ अपना चुरू में ही उचे सुरु में क्यों गा रही हो क्यों उचे सुरु में गाने से गला ख़राब होता है मेरे दोस्तने एक बार ऐसी गाया था फिर क्या हुआ उसका अंतिम संस्कार भी जल्दी करड़ा तुम का होगा मजाग मत क्या करो ठीक है गाओ ना सुन ले मेरे मोहन प्यार को अंधा किसने बना दिया बहरा होता तो अच्छा होता अच्छा करों yn ul ar رोभ तो और क्या थू ओपर्डने गई थी इसके साथ वो में मुखी के साथ Crossing मुखी के साथ romance ना क्यों रहे मुखी यह क्या चल रहा है इसलिए तू हुमारे पीछे घुम रहा इसयं की चाय तो तूने अभी तक में दी नहीं और इसके साथ ऊपर उपर गुम रहा हम गाना रिकॉर्ड कर रहे थे तो नाच कर भी दिखाया होगा मैं सिर्फ काना रिकॉर्ड करने गय थी वह तो रिकॉर्डिंग चल रहे थी मुझे एक अच्छी सिंगर बने मैंने बता चाश्रेया घोशार बनेगी कभी आवास सुनिये अपनी कदे जैसी गाती है सिंगर बन करेंगे लेफ्ट में निक देख सकते हम तो उन्हों एक है है ना कुछ चड़ा कर मुझ पर चार्ज डार ले तुमने पी रखी है क्या किसने पी तुम्हारे पीने के विजए से ना तुमने सिगनल देखा ना कॉशन बोरा अधिको क्या हो गया ये इर्रिस्पांसिब एडि थेंक यू सर गवर्मेंट ऑफीसर बाथरून के पास आ करके सोया था तू मेरी क्या रक्षा करेगा ये इस लड़की को एसे मार कुझ रहा है जावे दक्तर को तुम जानते हो ये कहकर तुम ने इसे बेवकू बनाया क्यों बेवकू बनाया नादान है ये अभी तक दुनि कि खत webinars करे case क्या प्राइब करें gloss के कोई बात नहीं अंकि बोल देंगे को रुए उनसे बात करने के बाद्ए इने हम पर याकीन होगा करो फोन करो फोन उनकी करो ना क्या मूख करो ना क्या हुआ मुख्य यह भूलना क Raw the तूजा यहां से Standard है कि यह वह कोई प्रावلم में के नो कि अजा या कि अधीर्क्तर से मैं मुखी बोल रहा हूं अप अभी बी उसी लड़की के साथ है मैं समझ शकता हो उस लड़की का गाना अपने रिकॉट कर लिया क्या मुखी मैं धीरा मण जी के साथ ही हूँ सरोजा की आवाज सुनने के लिए हम बेताब हो रहे हैं, जल्दी से उसकी रिकॉर्डिंग वाट्सेप कर दो, बुखी, मैंने जैसा बोला था, सब ऐसा ही चल रहा है न, बोल क्यों नहीं रहो, फोन सरोजा को दो, मैं बात करता हूँ से, जावेदक्तर सर, सरोजा यही है, बात कर लिजिये, अब तुम इनके साथ अपना समय बरबाद कर रही हो, तुम भूल गई कि तुम्हारा बाप अभी इलाज के बिना मर गया, तुम्हारा ये सब नाटक नोटक यहाँ पर नहीं चलेगा, शर्मानी चाहिए तुमे, मैंने इ याद है ना खर्चा चलाने के लिए तुम्हारी आवास केसी है जैसे किसी गधे को लात मार दी गई हो गाईका बनेगी है सुन तो चुप चाप से माजी के हाथ पेर दबाने का काम करती रहा या फिर अगर चाहे तो इसके साजा कर बरबाद हो जा और अगर यह दोनों ना कर सके तो कूट कर मर जा अपनी मा और बहन को भी सड़क पर ले आओ पतल ही क्यूं मैं इसे लेकर आया कि साथ रहना चाहता है साथ रहने का मज़ब जैसे तुम्हारे माँ में कहा वेसे कुछ दिन के लिये नहीं आखरी सास तक मरते दम तक साहथ रहना चाहतेऊ न अब रह लो सरुजी मुझे मारने वाला खाली हाथ भी आ सकता है भाई गन की क्या जरूरत है अगर ऐसा हो जाए तो अच्छा ही है कम से कम ये खबर तो फैल जाएगी कि मंत्री जी नेक्स लाइट द्वारा मारे गए अब नेक्स लाइट की मंत्री जी से क्या दुश्मनी थी पहले से थी या बाद में हो गई या फिर मंत्री जी के साथ घुमने वाला बेकार पिये इसका कारण है ये कारण है वो कारण है मंत्री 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 करके सारे न्यूस चैनल पर मैं च्छा जाओंगा चलो मरने के बाद ही कम से कम मेरा नाम हो जाएगा क्यों पिये साब आप तो चाहते अगर मैं तुझे माफ कर दूँगा तो तू मेरा कल्यान कर देगा तेरे सरकारी तरीके से ही देख में तुझे नौकरी से कैसे निकल वारता हूँ जाओ बेटा सरकार के लिए काम करते हो ना डोंट प्ले विद पॉलिटिशियन जा सारी छी इससे तो देखकर ही मुझे खिन आती है तो फिर मैं एक गन नहीं दू ना सोचती है मैं तेरे हाँ जोड़ता हूँ मुखी प्लीज मुझे मेरी गन देदे मुखी प्लीज मुखी ये काम थोड़ा बुरा जरूर लगेगा अब करें तो अब करेंगे तो तुम थोड़ा संबलकर रहे ना वो तुमें डीपते हुए गया है तो तो वो गन इसे तड़ा उतर जाने तो उसके बाद दे दूगा मुझे नहीं चाहिए तो अब तो मिल गई है ना वो लड़की मरने चाहरी है हम अपनी परेशनी बात में सल्टा लेंगे उसकी मौत तो मेरे हाथों ही लिखी है यह काम जरब बुरा तो लगेगा लेकिन तेरी जगह उसका काम मैं करूँगा तो यह ही रहे है क्या कर रहा है उसे मारने तो बात तुस्से बात करूँगा उसे कुछ वह तो मैं तुसे जिल्दा नहीं छड़ूगा दर्माजा खौल वह अच्छा इंसान है मैं बुरा इंसान हूं ना बुरा इंसान क्या करता है दिखाता हूं कुझे अजया है वह फीटी कॉट है वह करें हो है है क्या अच्छान उसके पीछे पड़ा एंग तुम हीसे पूच रही हूँ हो अच्छा एया एससे चोड़ी में रहा है तो तो दुस्ति काम ने हो रहा है इसलिए रिटार्मेंट दे रहे हैं गल्ती इसाद मीं कि है और सारा इल् सारी सर्मेज होती तो इतनी परिशानी होती यह मेरी लास्ट राइव है मैं अपनी सर्विस बिना किसी दाक के कंप्लीट करना चाहता हूँ अगर यह ट्रेन में चलाए तो मैं ट्रेन नहीं चलाए जाती रूल्स जानते हो ना अलो ट्रेन बढ़ाने या रोखने का पाउर गा तो मर जा मैं तेरा गोलाम नहीं हूं समझ में आता है जा करके ब्रेक कंटीडूटी चेक कीजे ना अब तू भी मुझे टॉर्चर करेगा है जा तो रहा हूं हेलो हिजजद के साथ सरसर कर रहा हूं और तो मुझे तू तू कर रहा है तेरी बाते सुनकर चुपने बैठूंगा उनके तरह नहीं हूं क्या करेगा तू हां जवान है तो क्या मारेगा मुझे मारेगा हृँ हृँ प्रॉब्स प्रॉब्स हमप एक यहन्य मैं हखता हुर्ब्स कर लिए अड़िद बोल्म को रेट रॉपिक लिए हालो हालो सर में टैन नम्मर 1 1 0 1 5 का गाड़ बोल रहा हो सर बोलिये सर टेन बिना गाड और लपी के जारहि है सर अब लपी को कॉन्टेक करके टेन रोकने कर लिए के बोलिये सर पार फटकल पूर मंखलयी के सार arrogיא अटिसका के सार कि अब पूरी पोला प讲र न फटकल सल्ड़ले दोसे नाता किया इस दो आपेगें! इसाफ! साफ! करेंक वी अले! इसाफ! से मैंने मैं वी रहीं! करेंक वा एक वे भया हाँ! पाँशनों को देखां को मैं इंग एम चाहीज का अियमraphन हा नहरा हूग झाही होटछां को माँशन। दो आपके ड़नाइर भी करें दो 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 आपको दो आपको जो जो इवाला उकार आपको धाया वाए चीजिए regulate बाम में हाट्ष में हना ताइम तो ओक्यानी आने वाला है लेकिन गाडे के स्पीड यह व्ही अणवाद आपका पकुछाना ताइम तो होगया है लेकिन गाडे हालो हालो क्यों मस्टर प्रेंड कुछ जादा ही थेज नेचल भी एक है हालो मैं कुछ पूछ रहा है हाँ चल रही है हाँ हाँ तो निकाल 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 प्रवें केला चल्ड चल्ड है कि अन्यों प्रव जालनेकर चल्ड जाला इंकम सब्रक्ट संब्सक्राइग करें गर्मार इंटा कि अपर आज के कुदी चाहे सापल हीD को भेजिए चोभीर नमटली निक पुलिकतों ने झालि मारे psycho तुर्क पुक्त Denn हजो रहत आध मारे दिस्य नग्परानले पानले यह ने च्पल मचले के दो श्टह बत वंचया जल दो एसे जोड़ा प्राइब गुर्ण करेंद नंबर 1-1-0-1-5 डीसे एक्सप्रेस आउट अप क्न्त्रोल सर्टेन मानी रुकी सार सिगनल पासिट उन सर्डुर्ण ओडूर लूप लाइन में मालगाड़िं को सिगनल लें थिया ना भी तक नहीं दिया सर क्यों सर्ट इसे एक्सप्रेस वन वन जिरो वन फाइफ आउट ऑफ कंट्रोल है गुरूर से बिना रुके निकल गई है अच्छा इसलिए में लाइन को सेट करके बाहर डेंजर के साइन लगाई है ओके साइट में भी लाइन मैं को भेज कर डेंजर के साइन हलो मेरी हावाज आ रही है हलो सर्ट इसे एक्सप्रेस गुडूरोडूर किसी भी स्टेशन पर रुके बिना निकल चुकी है सर अच्छा हुआ क्या है क्या सर आपको जरा सी भी घबरात नहीं हो रही है तो हम क्यों घबराएं जो टेंड में बैठें वो घबराएंगे ऐसे हालात में ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए अल स्टेशन्स प्लीज नोट डाउन ट्रेन नमबर 11015 डीसी एक्सप्रेस रनिंग आउट अफ कंट्रोल सारे स्टेशनों पर जो ट्रेने खडी होई है उन्हें लूप लाइन पर रेगुलेट कीजिए मेल लाइन पर सेट करके डिस एक्सप्रेस को रास्ता धीजें डिने गार यिया ऐलपी को किसे डिया से गार की बार doon स Smok कर चूक अरे थे सब लूप शौरी सेट करके विजले ओप कर वाके तुटेन को रूख तरेन को रुक्वा आ homeless एक्सप्रेस को है ना हर साथ सेकेंड पर अगर होड नहीं दिया या कोई ओप्रेशन नहीं हुआ तो ट्रेन आटोमेटिक ली रुख जाती है इस नॉट अ मॉडिफाइड लोको से धान से सुनो गुदूर से चन्नेज सेंट्रल तक सारे मैंन लेवल क्रोसिंग को शट डाउन कर दो अनमेंट लेवल क्रोसिंग को अलाव करो और साथ में हर स्टेशन के आसपास के लोकल पूली स्टेशन पायर स्टेशन सभी को इंफर्म कर दो जान रहे हैं यह बात किसी भी तरह मीडिया तक नहीं पहुचनी चाहिए समझ गया ट्रेन की इतनी बड़ी बात मीडिया से छुपा कर लखना आपकोर्स तेरे जैसे डियारम को ठीक है देख लेंगे सर टीसी एक्सप्रेस के टीटी लाइन करें सर अलो हलो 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 डियारम स अगर चेक किया ओता तो चेन खीचने पर ट्रेन रुख जाती सर आप जो कहरें वह सही है पर अब हम लोग क्या करें सर इसकी स्प्रीड भी थोड़ी अब नॉर्मल है सर पैसंजर्स भी खबरा रहे हैं सर ओके अब आप लोग पैसंजर्स को पैनिक होने से रोकिये सर डर ल जबते सकते लाइब कंफ़म हो गई है तेरी तो कंफ़म हो जाएगी क्या का सर गया चनी याने इस पहले कंफ़म हो जाएगी देखेंब थोड़ा जल्दी ओ rejection काफी जल्दी है तुझे, तु जल्दी ही पहुचेगा जब गायों से टक्कर हुई होगी तो इनकी सिंग में फसकर वाल टूट गए होगे और इन लोगों ने चेक किये बगर ट्रेन चालू कर दी होगी और वही जब गढ़बर हो गई So you say this story is nailed up अपकोर्स, रेक कंटिनूटी चेक ने की, ट्रेन में ब्रेक नहीं लग रहा है, इसे क्या पता चलता है जैक आपकी बात बिना ड्राइवर के ट्रेन पर लागो हो सकती है सर लेकिन इस ट्रेन में ड्राइवर है और उसके पास सेफटी वाल भी है प्रेशर रिलिस करेंगे तो आटमेटिक ली ट्रेन रुख जाएगी लेकिन वो ऐसा नहीं कर रहे है तो वहाँ कुछ गरबढ़ है सा यह हमको इंफॉम कर देते हैं सेर, यह लोग सिर्फ बात करेंगे या ट्रेन रुखवाएंगे भी तुमें तो पता ही है ना कि सरकार बिना बाचीत की एक कोई फैसला नहीं लेती है वी सीरियस होना ही पड़ेगा हमने रपीएफ वाले को गोली मारी है तो परिशानों को थोड़ी दिर में वो ट्रेन जरूर रोकेंगे ट्रेन के छट पर चले जाने में ही हमारी भालाई है माय आपको अमारी आवाज आ रही है जी हाँ अब ही हम टाधा रईवे स्टेशन पर खड़े हुए है थोड़ी दिर पहले यहां रुखने वाली डीसी एक्स्प्रेस बिना रुखे ही निकल गई है उन्हें अग्वा करने के यही आतिववादियों ने इस काम को अंजाब किया है ऐसा सुनने में आ रहा है और आपको बताऊंगी मैं आपको शरूर बताऊंगी जब वो नौजवान थे तब हिंदी भाषा को प्राथमिक्ता देने के लिए उन्होंने कई आंदोलन भी किये हे भगवान कहीं उन्हें मेरे पिछली राज भी न कोल दे एई आदी आदी वहां इंजित के पास एक रंकी है उससे जून करो ब्रेकिंग न्यूज अभी मिली सुचना के अनुसार दिली से चेने जाने वाली डीसी एक्सप्रेस एक महिला आतंकवादी के निर्देशों पर अगवाह की गई है ट्रेन की छट पर छे आतंकवादी दिखाई दे रहे हैं ट्रेन के अंदर और कितने आतंकवादी है ये अब तक पता नहीं चला है इस तरह के आतंकवादी घटना ओपर अगर आप ध्यान दे तो ये लगातारी ऐसी घटना है चल रही है इसका मुख्य कारण क्या हो सकता है इसे रोका जा सकता है या फिर नहीं इस विशे पर चर्चा करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ कई लोग मौजूद हैं सबसे पहले सबपा पार्टी अध्यक्ष है श्री सदाशिव जी टीजा का पार्टी के अध्यक्ष श्री बवन कुमार जी विपक्ष पार्टी एक आपा के मले अखिल सिल्वम जी और सोशल वर्कर मनोचिकित सक डॉक्टर एडवर्ड जी तो अपना पहला सवाल मैं आपसे शुरू करता हूँ डॉक्टर डॉक्टर इस ट्रेन को एक महिला आतंकवादी अगवा करके लिए जा रही है एक स्थरी द्वारा इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया जा रहा है तो उस महिला की मेंटिलेटी किस तरह की हो सकती है आप क्या सोचते हैं बताए डॉक्टर टीवी पर जो लड़की दिख रही है उससे देखकर ऐसा लगता है कि वो मेंटली डिश्टर्ब्ड है वो लड़की जिस तरह बैठी है उसकी पोजिशन और जिस तरह वो उस रोड को पकड़ कर बैठी है उसका जेस्चर और उसके चेहरे पर टेंशन को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है उससे सेक्यूरेटी चाहिए मेरे हिसाब से तो वो लड़की आतंकवादी नहीं होनी चाहिए मुझे तो वो मेंटली अफेक्टेड लड़की दिख रही है क्यों सर आतंकवादी कोड़ सूट पेंगे थोड़ी बेठा रहेगा जो कुछ मुझे दिख वो एक मेंटली अफेक्टेड लड़की ही है जहां सारे लोग उस लड़की के आतंकवादी होने की बात पर फोकस कर रहे हैं वहीं डॉक्टर एडवर्ट का मानना है कि वो लड़की आतंकवादी नहीं बलकि एक मान से क्रोगी हो सकती है यह तो वही लटकी है, इसे आतंकवादी क्यों कहा है? हम अंदर वाली यह बात जानते हैं, भार वालों को क्या पता होगा? अरे ये बात बुखी को पता चल गई होगी न, हाँ यार मुझे लगते हैं उसे ढूढने गया, सर, में है्टक्व filters में पहुच गया हूं, DRM से बात करके आपको अप्डेट करता हूं, मारेगए और प्यव सब इंस्पेक्टर जिनका नाम वेनु था, आपने अन्य साथियों के साथ उस बंव्रिंड में मौजूद थे, आप सबको अच्छी तरह पता होगा क्या हो रहा है बुट मुझे डी सी एक्सप्रेस की सारी डिटेल्स चाहिए सारे पैसंजर्स की लिस्ट चाहिए साथ में एलपी और एलपी की डिटेल्स कॉटिट मेक इट फास्ट क्लियर हाँ जैक दे देंगे सर स्वामिनाथन कहिए सर जैक वो ट्रेन आज ही रोखनी है सर अब यह लोग कहां से अंदर घुसका है अब से यह शिफ नाम का ही कंट्रोल रूम है टोटल कंट्रोल तो उनके हाग में चलागा हमारे देता को छोड़ दो अब यह मुद्दा चोड़ दो इसा जाए लुवेस्जार चैए रहता इसरे चैए ट्रेक पर जाने कि राय तुम दोगे हैं एक ख़ड़ी करने में कितने एक uniqueness 3 बडलने आतंगवादी होगा हमारे नेताजी महान आतंगवादी है इसलिए आपको भगाना चाह रहे हैं इनका कुछ नहीं होंगी इस तरह की घटनाएं होंगी तो यह अपने आप साफ हो जाएंगे तो एंबुलेंस को फॉन कर दो एंबुलेंस क्यों सर गाम हो जाने के बाद works रहरें के गाड़ी शाप करके ले जाएगे सर ट्रेन आउर और पिछे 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 फीन आठी तो फृच करने नहां पृबश्या सबर्स्पाटो बेन ऑक च्कीतों साब कर दोबस्ताया? निता जी ये तो बहुत स्पीड में लगती है आपकी पार्टी के केंद्रिय मंत्रिश्टी रंगराजन जी भी इस ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं उनके लिए ही ये ट्रेन अगवा की गई है इस बारे में आपकी और आपकी पार्टी की क्या रहे हैं बताईए सदाशिव जी इन आतंग्वादियों को धन्यवाद कहना जाए मेरी चानिस साल के राजनीती में मुझे एक ही दिन में हीरो बना देखल साथ आप जैसे अच्छे नेता को तो चालीस साल पहले या हुआ कर लेना चाहिए था मुँ बंद रखो और फिर रंग राजन जी जो है इतनी बड़ी ऐसियत नहीं है वो अगर इंका नाम होना शुरू ही हुआ है पार्टी क्यों फ्लाइट में बेजने की बज़ा ट्रेन में बेजती इतनी बड़ी अस्ती नहीं है वो जानते हैं वो कौन है अरे वो बहुत सरल इंसान है इसलिए ट्रेन से यात्रा करते है आज उलकर अभरण हुआ है ये जानकर पूरा देश गम में डूबा हुआ हुआ इस ट्रेन को बाहर से रोकने के लिए क्या क्या किया जा सकता है और कोई रास्ता नहीं है सर अगर ये गुट्स ट्रेन होती तो रेत की बोरी की दिवार खड़ी करके हम उसे रोक सकते थे या ट्रैक में स्किट सेट करके ट्रेन को ट्रैक से उतार सकते थे या फिर ट्रेन के सेंट्रल मिनिस्टर के सिक्यूर्टी गाद नितिन अलो नितिन आम डियाईजी सुल्तान यह सुनाई दिरा बताई नितिन नितिन हलो अलो सुना यून मिनिस्टर से ना सर अलो प्रोलम सर गुड़ अनिधिन यल्स एनेजजी हेड़कॉर्टर से अभी मेरी बात हुई थी सर किया बात हुई थी वाट प्रोलम सवामी सर कैप्टेन अर्विन कंटेक्टिम कनेक्टिम इमीडियाटली इस सर मिनितिन कंटिम रेखा जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है घुमिडी पुंडी के पास एनेजी के कुछ कमांडर खरे हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे लगता है यह बिल्कुल गलत प्लानिंग हिसा है ट्रेन के अंदर 742 पैसेंजर बैठे हुए हैं सर वन रॉंग वोफ और सभी की जान खत्रे में होगी निलू हम आपके संपर्क में है आप हमें जानकर देते रहे हैं एल बेट फार दे नेक्स्ट में मैंने तुम पर भरोसा किया क्यों मचे दोका दिया तुमने क्यों मैंने सोचा तेरी प्रेमिका मेरे हाथों से बच गई इंजन पर बैठी है तेरी प्रेमिका टिर्रिस्ट है क्या ऐसा मैंने कह रहा सारे लोग कह रहे हैं यह तो आज का हॉट नीज है वही इस ट्रेन को अगवा करके ले जा रही है पता है मेरी ही एक इख्षा थी कि मैं उसे अपने हाथों से मारूं कोई बात नहीं मेरे डिपार्टमेंट के हाथों से तो वह मारी ही जाए इसी बात से खुश हो लूँगा मैं है अब तक तो सिनाइपर टीम भी बहुँच चुकी होगी एक बार ट्रिगर दबाने से 50 बुलेट धर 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 उस लड़की की बाड़ी को चलनी कर देंगे उसके खून के चीटे आस पास फैल जाएंगे जैसे मटन की दुकान पर होता है उसके बाद तुझे बाहर निकाल दूँगा उसके टुकुडों को बटोर कर है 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 हस्ते रहना है चल जा इस वक्त में बहुत गुस्से में हो कहीं मार नडालू तुझे क्या है जलबाजी में कहीं तो अंदर मत चले आना अगर आया तो मारा जाएगा देखता हूं तुझे राजा अभी आया तू मारेगा मेरे हाथ उसे सब्सक्राइब फो प्रवा तुझे कर धो कि अबड़ा है थाइल? अब मुखी होगा इंव ड़ी ठेट है ठाईल Ride वो भanh मुखी हीए, जोड़े जग़े भूँ रभा मुखी थेल मुखीin मुखी थेल रहुँभड़ advisor अरे बुकी का जगळा ओगै इस न पन्ती मरें बौट इथ आ हासे अरे आयरु अरहीं चुखेएं पी स्जारुआ खांचे पापु ilम उखए! ऊहुए! कर दो दो एफ सक्षेम कर दो है अगिछ लुक कर दो लुक कर दो नुक कर दोज कर दो आगगा है एफ है तब रहे है तब लो क मुझा गो लिए विव जाओगा है आहाँ! बखर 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 रखर! बखर बखर धरिटे लखर! प्राइब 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 प्राइ एक जब हैalten भब जबinya को ए iş कि एज़ एज़ में लिए एकार में टूम है! एपस्ट झाल परोषए कियाता क्यों मुच्य दो काइड़ प्यूं? क्यों? मेहरी हो गई हो आप क्यों आए हो यहां तुम्हारे मज़ा सही मही आहां परो लेख जाओ गाना गाओ अब तुम चाहें जितना भी काहूं मैं तुम्हारे लिए गाना नहीं काओ की लेख जाओ लेख जाओ मैं लेट जाओ तो मिरे साथ ऐसी वाते कैसे कर सकते हो तुम्हें अ गॉली मारने वाल है तुम्हें हाँ गूली मारा मुझे है मादा गोली आ भगवान के यह नौ इससे मेरी आवा तुम्हें सुनाई देगी पकड़ो हॉइँ उठा कर बाद करो मुझे इससे मार रहे हो उठ अबलो, तुम्हें कॉली मारने वाले! सार, कॉली में चलाना! कॉली में चलाना सार! तिंगे! रुए! रुए! मुकी! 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 तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न? मैं! मुकी टॉकी उठाओ! और मुझसे बाज करो! उठाओ! समलकर जाना! तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न? और तुम्हें? मुझे भी पिछनी हुआ! वो लग मुझे पर गॉली क्यू चला रहे हैं! वो लोग तुम्हें आतंगवादी समझ बैठे हैं! मुझे आतंगवादी समझ रहे हैं! वो लोग पागल हैं क्या? स्नाइपर्स ने आतंकवादी को शूट नहीं किया डीजल लोकों की दाहिनी तरफ की सेफटी ब्रेक स्विच पर निशाना था अगर उस पर बुलेट लग जाती तो स्विच आन होकर डीजल टैंक के सेफटी वाल्व को ओपेन कर देती डीजल खत्म हो जाता और ट्रेन ब्रुग जाती इड़ ब्रेक स्विच पर तो स्विच पर नेगोशिएशन अट वस अवर प्लान आइकन अशूर यू आवर स्नाइपर्स र वन वर्ल्स बेस्ट वो चाहते तो आतंकवादी को सिंगल शॉट में मार गिराते एक्स्क्यूज मी सर फिर ब्रेक स्विच पर ठीक तरह से गोली मारना चाहिए था ना एक्साइब शुट में तरह से थाओ था ना यूजए था वभागाए था वा तरह भाग रही एक्साइब उसके अलावा व अलाग की बाग राग हिए था ना नेशनल सेक्यूटी गार्ड भाई आप ही समझाइए इसे जानी दोना यह इतना कुछ नहीं जानता वैसे आज पेड़ जमाओगी यह पूश्टा उसे क्यों डॉक्टर इनके लिए कोई ट्रीटमेंट है क्या बच गया बचके भाग जा मेर्य हाथों से वह शान्त हो जाँ रहाग है क्या हवाइब तर आपको अधो कुल है कॉंसे द्रेत हैं और नहीं मरें सर वह लेंट च्हुस्टी मेट नहीं है सब्सक्राइब करेंगे उसके बादी मुव करेंगे कम फास्ट शांत आप नहीं मारेंगे उसे मारना जाए यार जिन्दा घर लोटने का ठिकाना नहीं और तुम्हें ज्यादात की पड़ी है एक बात तो है सर जैसा बोलाओ ऐसा ही किया आपने क्या किया रहे ट्रेन अगुआ किसने आपने यह बखवास करने की जगह है क्या सर मुखी कुमार आपका असिस्टेंट है सारे चरंस बता रहे हैं कि वही मेन आतंक वाथी है उसकी जो प्रेमी का है वो ट्रेन अगुआ करके ले जा रही है और आपका एप्टन इसलिए बात होता है सारी साजिस आप की है अरे यह कैसी सा अदलब आपके पास हथियार भी है क्या सर जुर्म है क्या कही साल पहले हमारे गावों में एक नेता की हत्या हुई थी हत्या करने वाले को जिसने चाय पिलाई थी बैटरी सप्लाइ पने लेखने की जगह दी थी वह सब भी 20-20 साल की सजा भूगत रहें सर अगर उनकी यह है तो आप तो पूरी चेन को अगवा करके सारे लोगों को परवाने वाले हैं आपका क्या होगा सोच लिजए तीस-चालिस साल की जीन तो होगी यह विकेट तो अंदर ही कर जाएगा मैं नहीं इतने सालों तक अंदर नहीं रखते हैं रड़े वाले दिन सुभा सुभा फासी सर आपका हमारा तो फिर भी ठीक है कुवारे जहां बोलेंगे बैठ जाएंगे चट्डी लेकिन आपके हालों सोच कर बहुत बुरा लग रहा है सर ना तो चट्डी पहनते हैं और ना ही लंगोल बानते हैं बर्फ पे नंगा लिटा कर चार-पांच पुलीस वाले जब मारे सब नामों से दुनिया को हिला रहा हूं सभी आतंगवादियों का साउथ इंडियन चीफ हूं मैं पता है तुझे अब तुझे डर लग रहा है ना मुझे डर आते हो तुम लोग है नाक्प में जो बॉक्स आई थे उन्हें राशन का समान समझाओगा ना वह सब टाइम बा तर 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 त मंत्री शीरगराज जी अभी हमारे साथ फोन पर मौझूद है हम उनसे बात करने वाले हैं अरे मुझे फोन लगाकर वहां किससे बात कर रहे हो मंत्री जी आतंकवादी जब आपको अगवा कर रहे थे उस समय का अनुभव कैसा है अइसा लग रहा है जैसे अगवा होने का नहीं मुहबबत का अनुभव पूछ रहा है जी सर अच्छा ही था थोड़ा बहुत कश्ट हुआ मंत्री जी आतंकवादी जब आपसे आकर मिले तो उस समय उन्हों ने आपसे आपसे कोई रह समय बात भी की थी क्या वो बात हमें बताएंगे तो हमारे दर्शकों को सुनकर बड़ा अच्छा लगएगा ना तो मुझसे कोई मिलने आया और ना ही किसी ने मुझसे बात की मिलने कोई नहीं आया नहीं आया तो आप ही उन आतंकवादीयों को कुछ बोल दीजे ए गोपाल आतंकवादी मेरी बात मानेंगे बिल्कुल नहीं मानेंगे साना तुम तो चानते ही हो देखिए मेरे 40 साल की राजनेतिक जीवन में मेरे लिए सब कुछ जनता है इस ट्रेन में शायद कुछ 700-800 लोग होंगे उनके लिए मुझे जमानत के तौर पर रख लो किसी भी जनता की जान नहीं जानी चाहिए चाहो तो उसके बदले मेरी जान ले लो सच में जान देने वाले हैं से सुन लिया ना किस जाहिल को लाकर बठा रखा है क्या बात कर रहें आप ऐसा क्या बोल दिया मैंने केंद्रिय मंत्री को कायर और डर्पोक बोल रहा है मैंने ऐसा कहा यह देखो सेर यह तो अपनी ही बात से इंकार कर रहे है मिस्टर पवन कुमार केंद्रिय मंत्री जी को आपने कायर और डर्पोक कहा था मैंने कहा जी बिलकुल केंद्रिय खाद्री मंत्री को कायर और डर्पोक आप ही ने कहा था अभी तो ये आप कह रहे हैं और थोड़ी देर पहले इन्हों ने कहा था मैंने कब कहा मिस्टर पवनकुमार रिपले दिखाया ना तो आप पूरे देश के लिए मजाक बन कर रह जाएगे आपके पास वो लड़की कितने दिनों से काम कर रही है यह आदमी लड़की को यह यह आदमी है वो हलो वो लड़की तुम्हारे क्या लगती है वो मेरी बहन की लड़की है क्या माइश सिस्टर संद डॉटर आई मिन वो बेकसूर है सर वो हम बताएंगे सर मैं भी बेकसूर हूं सर एई यह आदमी बहुत बदमाश है यह बेकसूर बिल्कुल नहीं हो सकता इस पर भरोसा अमात कीजिए सर पता है साथ मिने क्या कि पीछले चमैने में उससे किसी से संदेजनक बाते करते हुए या उससे किसी को बाते करते देखा है क्या अचली इसकी असिस्टेंट मुखी कुमार को मैंने अकसर उससे बात करते हुए देखा है वही उसे भगा कर लेगया होगा आज सुबह ही मैंने उन दोनों को बात करते हुए देखा था सर मुखी कुमार हां सर इसापनी का असिस्टेंट हू सब लोग प्लान कर रहे थे कि ट्रेन को बॉंब से उड़ा दिया जाए सर कुछ इसा कहा था लेकिन इसका मतलब यह नहीं कहा था ना कहा था चलो चलो सब चलो पसा रहे हो ना मुझे देखना तेरी शायरी सुनकर तेरी पत्ति किसी दूसरे के साथ भाग जाएगी और हां सर इस आदमी की असिस्टेंट और उस लड़की को ट्रेन की चट से उतरते हुए मैं है साथे चार बजे उस लड़की को कुछ मैसेज देकर भेजा जैसे तू भी मेरे साथ बैठा था हम पांच से साड़े च्छे तक उस लड़की के साथ च्छत से नीचे उतरते हुए साड़े छे पर इन्होंने उन्हें देखा शाथ बजे गाड़े गुड़ूर पर रुके बिना निकल गई थी उसके बाद टाड़ा को क्रोस करते से मैं आर पी एफ वाले को गोली मारी हमने मारी क्या मतलब साढ़े चार से साढ़े छे तक उन्हें लगाया तो स्टोरी राइटर है यार बॉम कहां लगाए वो बॉम ये एक थैंक्स फॉर दे इंफरमेशन यू कन गो थांक्यू सर थैंक्यू सर थैंक्यू सर चलो इनकोरे तक है हम अइससा है स्यखतर ऐसान नहीं बताएगा कैसे भी पूछ दूने बता होंना व आक्य;; दोंने वाले म Sorry ह। है स Lazare our Miss are. हान मेरे रिषे की पास लो गे तो पताशे में से अधेजा जार जाकर खुलो जया या तुम लЭ्म रे मेरा अरे मुझे क्या मैं रही मुझे क्या मेने को दौगा को पुझे खुलो तुम लग स Mijasa मुझे क्वरे और मुझे कहले की लेकर कारowski क्या हुआ ये के करके बता नहीं कॉन थे सब ले गए सब ले गए सब ले गए तो स्नाइपर्स टीम ने जिने शूट किया वो लोग टेर्रेस्ट नहीं थे टेले रॉल रॉबर्स गडबर पता लगा लिया थैंक गड़ तो फिर वो टच अफ वाली लड़की तुम और मुखी आँ हाँ गाड़ी सब मेरी तरफ घुमा लिया करो सर दोर उपमें होने के बा सर वो लड़की सुबा उसने मिलने के लिए ही पैंट्री में आई वो दुनों एक दुसरे से प्यार करते हैं सर मीना फैक जाने मुझे आतकवादी मंत्रवादी बनाने लगे यह आतंकवादी नहीं है सर यह पैंट्री चलाने वाला गधा है जूट क्यों बोला था सर मुख इस्टा दो पकोड़े मंगलो तो मना के देता है अकल नहीं है तुम्हें टीटीयर होना तुम जरा से भी सीरियसनेस नहीं है मुखी कुमार मेरी आवाज आ रही आपको अच्छा आप कौन बोल रहे हैं मुखी कुमार मैं कैप्टन अर्विन बोल रहा हूं सर यह लड़की इंजिन में फजी हुई है सर्टों मेरी जान है क्या किया कहा है हलो मुखे मुके कुमार मेरी जान है किसी भी तरह उसे बचा लीजिए हलो सर्ट को एक बाद आप लोकेशन इस वक्त यहां पर है सुल्टान सर्डी से कैप्टान अर्वेन अर्वेन ट्रेन की छट पर छे टेरिस्ट है लेकिन ट्रेन के अंदर कितने टेरिस्ट हैं उनका एक्जेक्ट नमबर बताओ सर्वेन ट्रेन पर जितने भी लोग थे वो टेरिस्ट नहीं थे सब रॉबर्स थे तो इंजन के पास वो लड़की और उसके पास कमपार्टमेंट पर वो लड़का वो लड़का एक साधारन सा वेंडर है सर और वो लड़की एक हीरोईन की टचप गल है सर मैंने पता कर लिया वो दोनों इनोसेंट है मिश्टर आर्विन कोई आतंकवादी ये नहीं कहेगा कि वो आतंकवादी है इनोसेंस का नाटक करते है I hope you know that इसके अलावा बीडिया के लोगों का भी कहना है कि वो लोग आतंकवादी है आपकी बात पर डिक्लियर नहीं कर सकता कि वो आतंकवादी नहीं है Mr. Irwin, you do one thing, उनसे मेरी बात कराईए इसके बाद ही, वो इनोसेंट हैं या टेररिस्ट हैं मैं कोई फैसला कर पाऊंगा Can you do that? Is that possible? No way, sir, it's impossible उन दोनों के पास बात करने के लिए सिर्फ वोकी टॉकी है जी हाँ, sir और इस वोकी टॉकी से सिर्फ साथ किलोमीटर की रेडियस में ही बात कर सकते हैं Sir, आप चेन्नी में हैं, इसलिए उन लोगों से बात करना ना मुंकिन है, sir Logically, it's impossible Sir, it's possible, sir Hello Practically, यह होई नहीं सकता Surely I can make it, sir Sir, उन्होंने क्या कहा, sir यातंकवादियों का काम नहीं है तो भी ट्रेन में हो क्या रहा है, sir There is something wrong I already told you, sir, कुछ तो गढ़बढ है उन्होंने इंग्लिश में कहा, उसी को हिंदी में ट्रांसलेट कर रहे हो चलिए मेरे साथ यह चलिए कर क्या करेगा यह कर क्या रहा है, आटे से बिजली पैता करने वाला इडिया मुखी, मुखी, मेरी आवाज सुन रहे हो आँ, sir, सुनाई दे रहा है Sir, कॉंटेक्ट हो गया अब यह वाकी-टॉकी मोबाइल से कनेक्ट हो गया, sir अब इस वाकी पर जिसे भी बात करने है, उलिए इस मोबाइल पर फोन करवा कर इन से बात करवा सकते हैं, sir वान सेकंड, सर, कैप्टन अर्वेंड स्पीकर ओन करो यस, कैप्टन, बोलिये सर, वो वाकी-टॉकी हमारे फोन से कनेक्ट हो चुका है बोलो, तुम्हीं क्या चाहिए मुझे बहुत बड़ी सी सिंगों बढ़ना है, sir वाट? नाटक कर रही हो? नहीं, नहीं, आक्टिंग में मुझे को इंटरस्ट नहीं, ओनली सिंगिंग, sir मैं माल लो, तुम सिंगर हो अगर आपको भरोसा नहीं है, तो मेरी चित्रादीदी, मानो, sir और शुबाजी से पुछ लीजिए मैं कई बार उनके सामने कार चुकी हूँ, उन्होंने कहा भी था, कि मैं बहुत बड़ी सिंगर बन सकती हूँ योई, अरे, बचाने के लिए बोल जब ये बात आपको पता लग ही चुकी है, तो अब ये देखना है कि आप कब आकर हमें बचाते हैं इस पागल की बात मन सुनो, हमें आकर बचाओ तुम भी मचे पागल कह रहे हो नहीं, तुमें नहीं बोला मैंने, मैंने तो उनको बोला तुम तो इस हालत में भी इतने समझदारों की तरह बात कर रहे हो, तुमें ऐसे कौन बोल सकता है वो मुझे आतंख्वादी कह रहे थे, भोलो की पागल है सरोजा, लोको पाइलट को क्या हुआ पाइलट? इंजन ड्राइवर को बेटी उनकी नाक और मुझे खूर निकला और फिर वो बेहोश हो के गिर गए वाट? सर, I think he has मतलब यह आतंख्वादियों का काम नहीं है अगर एलपी के साथ ऐसा हुआ है, तो पक्का या हुमन है रहे इसलिए टेक्निकल समस्या के वज़ए से ट्रेन बिना रुके चल रहे है ये ट्रेन अगवाह की गई होगी ऐसा कहा जा रहा है सिर्फ इतना ही नहीं, इस अगवाह के पीछे चाइना या पाकिस्तान का हाथ हो सकता है अगवाह नहीं किया है, किसी टेक्निकल प्रब्लम की वज़े से ट्रेन चलती जा रही है अब तक जो कहां बहुत है, वो बन करने के लिए कह दो अब उनके ब्रेकिंग न्यूज, डिल्ली से चेन नहीं जाने वाली डीसी एक्सप्रेस आतंगवादियों द्वारा अगवाह नहीं की गई है ये बात साफ हो चुकी है कि ट्रेन के ऊपर जो लोग थे, वो तरसल लुटे रहे थे इसके अलावा, वो खी जो चाय बेशने वाला है और वो लड़की टचप करने वारी लड़की है तो ये ट्रेन के इंद्री मंत्री के लिए आतंगवादियों नहीं किया, ये कणवाम हो चुका है मुझे तो पहले ही डावट था सर, आतंगवादि इंपोर्टेंट लोगों कोई अगवा करते हैं मो बंकर मैंन तो पहले ही कहा था कि वो इंसान इतना बड़ा इंसान मिलकुल नहीं है वो एक नंबर का चुका अब इसे भी बंकर दे सर, we are going to face another problem, सर जैक, भगवान के लिए पैनल गोर्ट से पीछे अटकर अपनी पैंट हिलाओ तुम्हारी प्रब्लम क्या है सर, train is crossing पॉनेरी से मिंजूर ट्रेक है, ट्रेन उसपर जा रहे है, उसमें क्या परेशानी है, सर सर, मैं बताता हूं सर सर, पॉनेरी मिंजूर के बीच, जो ब्रेंज है, वो बहुत ही जाते है वह अगर उससे अट्रेन 30 किलोमेटर की स्पीड से चलेगी, तो भी वह ब्रेंट टेक्ट पाएगा, लेकिन अभी ट्रेन 40 किलोमेटर की स्पीड से चल रहे है, अगर इसी स्पीड में चलती है, तो वो ब्रीज टूट जाएंगा सर शोली वो अरे वो ओल्ड ब्रीज पता चल गया है तो उस और क्यों जाने दे रहे हो क्या यार तुम लोगों को समझ में क्यों नहीं या रहा है हाँ शानत हो जाएंगा सब लोग अपने अपनी सीट पे बैठ जाएंगे कुछ रही होगा अमें बताते क्यों नहीं क्या हो रहा है सीधी तरह जवाब दीजिने तेकि आप अपर जाकर अपनी जगा बैठ यहाई आप लोग आखरी बार बोली लो साथ मिनेट बार जब यह ट्रें यह चल रहे है नशेडी चल जूला मत कर अपना है चल्दी कर आओ देखी हम लोगों को इंफोर्मेशन लिली है और हम लोग उसी हिसाफ से काम कर रहे है अभी हम आप लोगों को जाधा जानकारी देने की स्थिति में नहीं है और तुम बहस्त कर रहे हो कि ब्रिज गिरेगा या नहीं गिरेगा चैनल के ट्यार्पी के लिए तुम कुछ भी बोलोगे क्या अगर तुभारे परिवार का कोई सद्दस से इस्ट्रेन में होता तो भ तो फिर दुआ करो शायद कुछ चमतकार हो जाएं सर ब्रिज टूट जाएगा यह अंग्रेजों का बनाया हुआ है नहीं टूटेगा अपनी सरकार ने बनाया होता तो टूट सकता सर इस ब्रिज को गिरने से बचाने के लिए अप रेलवे डिपार्टमेंट को कुछ मैं केंद्री एक खाद्य मंत्री हूँ मुझे आज तक अपनी डिपार्टमेंट के बारे में ठीक से नहीं पता चल पाया और तुम रेलवेस के बारे में पूछ लाए ए तब मुखी और सरुजा को बचाया नहीं जा सकता क्या तू क्या दूसरी ट्रेन में है हमारा बचना अभी मुझकिल है तेजी से चली आ रही डीसी एक्सप्रेस इस ब्रिज को पार कर पाएगी या नहीं इससे ज्यादा टेंशन मुखी कुमार और सरुजा का प्यार एक हो पाएगा या नहीं इस बात की है ये नौजवानों में एक चर्चा का विशय बना हुआ है ये सच्च क्या प्याद जीतेगा या नहीं मुखबत ये एक्सप्रेस आगे रुकेगी या नहीं ये वक्त ही बताएगा कैमरामेन रमेश के साथ आई बीसी नियूस के लिए मैं देखा मुखी मुझे बहुत डाल रहा है मुखी अरे मैं भी तुम्हारे साथ ही हूँ जड़ा सबर रखो हम लोग मर जाएंगे मुखी सरोजा सरोजा कैसा रहे हैं वैसे करोगी तो ट्रेन रुके आगी क्या कर पाओगी करूंगी ना सर आप बताएए ये भी ना क्यों वेकार में हर बात के लिए हां हां कर रही हो सरोजा मेरी बात करो अच्छा ये बात है तुम इंजिन की कैबिन में जाओ वाहां टोर ओपन करके अंदर जाओगी तो सरोजा क्या हुआ सरोजा क्या हुआ सर अरे मुझे पगली मिलिया उसे भी आप भगना शाथ हो क्या यह बहुत जरम है तो जरम है पीछे ट्राइवर देखो उसके बीद में जाओ अंदर जाओगी तो वहां ड्राइवर सिट के बगल में हरे रंका बटन होगा उसके राइट में काले रंका लिवर होगा वही एमर्जन से ब्रेक है उसे खीज कर ट्रेंड रोको रेज क्रीन लिवर की बात तो ठीक है और दोर मैंने ट्राइक यहां पर नहीं हो रहाता है सरोजा बस तीन हीयक बखाकी है तुम्हारे हाँ जो भी लगे उससे इंगे दरबॉसा तोडो थो इमर्जन से प्रेक लेक लेगा वंको तुम्हारे हासो में साथ सो 42 लोगो की जाने है प्लीज सारोगो करते कि दिखा आ बंटकर अप्लुकर हेई, सफ़गर जाता, सब्जाँ सफ़गर, अराम से, आई वागल लटकी, आई, अरे उसे तोड़ो मल, वो बोकी टोकी है, आई आई, वो गेर जया, कदी तो, अरे हांचे पिसे ज़िए ये, आई, बखड़कर में, बखड़कर बैट चौो, बखड़कर बैट चौो, बखड़कर बैच बैट और में कज़ हो, प्रिछ भी सांगया प्रिछ वह पिज़र रही Sorry to hiya, PlayStation 5 4 कि अ भू बढ़ें तुम पीछे प्रीज़ा रहां तुम पीछे हो कधीज़ में पकड़ कर बैटने इसकती थी क्या यहां क्यों चलिए वहँद से तुम नहीं जिक्रेद से तुब यहां पर हो ना इस दिया है आई और ठीक से पकड़ बेट ना बेट जाओ और ठीक से पकड़ बेट ना बेच जाओ अर बेच जाओ मैठी रो सब करें ला किनो अर वह जा ना करेंश और chronicET कर दोड़ Community है करेंश किन बेट जाओ end likely a 35 anymore कि अपने वहाद कि अपने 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 क ओकेब। ओकेब। कर दो कर दो दर्शको ध्यान से देखिए रेलवे फाटक के गेट पर जब वहाँ कोई नहीं था तीन नौजवान ट्रेन पर आ रहे प्रेमी युगल के साथ सेलफी लेने की कोशिश में ट्रेन से टक्रा कर जान गवा बैठे उसके उपर दो लोग रोमियो जूलिट की तरह डांस करते आ रहे हैं इन जवान बच्चों को देखकर इस ट्रेन का नाम मोहबबत की ट्रेन रखकर एक टीवी चनल टी आरपी बढ़ाने के लिए ये प्यार मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा की बहस कर रहा है देश की चिंता छोड इन गदों के साथ तीन गदे सेल्फी लेनी की कोशिश में मर गए उनके घरवालों की हालत क्या हो रही हो गये भी आज इन नौजवानों के लिए लाइफ का मतलब मोज, मस्ती, नशा, अवारागर्दी बस यही सब रह गया है आखिर ये नौजवान कब अपनी जिम्हदारी समझेंगे बिल्कुल सही कहा निखल जी अब दर्शगों के लिए समय हो गया है एक कॉलर लाइन पर है, उनका क्या कहना है सुनते है नमस्ते हम उनमें टीवी से बोल रहा है नमस्ते मैं मुंबई से एलेक्स बोल रहा हूँ नमस्ते एलेक्स, आप किसे बात करना चाहेंगे निकिल जी से बात करा देजिए कहिए एलेक्स अरे क्यों निकिल जी सारी मस्ती का ठेका अकेले आपको ही मिला हुआ है जुपकर टी आरपी बढ़ रही है सच में तुम जैसों को चुन कर हम लोग बहुत बढ़ गत्ति करते हैं अरे भाई सरा सुनो राजनीती में आना आसान बात नहीं है इसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है क्यों गोपी कट करूं क्या अब कट पत करना ठीक है जाने ते किसे नहीं पूर रहा है क्योंकि तुम लोग होते ही बेसर मों ऐसे चलने दे बाई मैं उसे और बढ़काता हूं सिर्फ उन्हें चोड़ दीजे उनके लिए इतना काफी है उन्हें चोड़ दीजे आगे और भी बो लोग हैं उनसे भी कुछ कहिए नौजवानों की जो शक्ति है अब यह देखिए लाल सट वाले को बीच वीच में इंका बोलना बहुत जरूरी है नहीं तो कोई भी डिसकसर पूरी नहीं होगी वैसे यह महा से कभी कभी दो चार्वाट ठीक बोल जाते हैं वेकार की बातों पर इन्हें चर्चा कराने के ल दर्शा को आपने देखा तो अब सच आप समझ गए होंगे अगर बाकी चैनल में ऐसा हुआ होता तो कट करके अभी तक उन्होंने एड डाल दिया होता लेकिन हम सच दिखाते गए दरसल हमारा मुख्यू देश यह है कि हम जंदा की बात को बाहर तक निकाल पाने में कामया दिखाती रही है भले ही बाहर हजारों तरह की परिशानिया हों मुद्य पर टिक दे के बजाए नई समस्या कैसे उत्पन की जाए उसी उद्देश से नए नए तरीके सामने लाकर यह कोशिश की जा रही है कि किस तरह से हमारे बहस के मुद्य को इस तरह से बदलना ठीक है या ठीक नहीं है इस बारे में हम फिर से बहस करेंगे तब तक के लिए लेते हैं में इंटर करने वाली है कुछ देड़ हमें कबरेश नहीं मिलेगी हलो माया हमारी आवास अपने फॉर्च नहीं है हलो सर अरविन सर सर अखिर तरी परेशानी क्या है हां मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूगा है अकल है कि नहीं तुझे ट्रेन की कहा जाकर टक्कल होने वाली है पता नहीं है अरे यार बदला लेने का टाइम है क्या ये इस ताइब पर जगड़ा करेंगे तो दुनिया हसेगी भै देखने वाले क्या सोचेंगे तू तो एक तब पागल विलन लगता है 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 टनेर आ रहा है बैट जाओ नहीं छड़ूगा मैं तिससे पदला लेका ली रहूँगा अरे बैट जाओ जब तक मैं तुम दोरों को मार नहीं देता मैं नहीं जाओंगा दर्शकों ध्यान से लेखी रेलवे फांटक के गेट पर जब वहां कोई नहीं था तीन नौजवान ट्रेन पर आ रहे है प्रेमी उगल के साथ सेल्पी लेने की कोशिश में ट्रेन से टक्रा कर जान गवा बैठे सर एक सुपर आइडिया है एक हेलिकोप्टर लेकर सीधे ट्रेन के उपर जाकर इंजन के उपर एक सीधी डाल कर मैकेनिक को उतारेंगे तो वो ट्रेन को रोग देखा बेटा लगता है तुने बहुत से इंग्लिश फिल्में देखी है अवारे देश में किसी को चोट लगे और एंबुलोंस को फोन किया जाए तो एंबुलोंस के आने से पहले इंसान अपना दम तोड़ देता है बी इंडियन इंडियन की तरह सोचो हमारे पास समय नहीं है सर इसके लावा कोई चारा नहीं है सर सॉरी यार ठीक है अबसे हॉलिवूड भी देखा बात वो नहीं है सर आइडिया देने के लिए हॉलिवूड फिल्में देखना ज़रूरी नहीं है सर अकल का इस्तिमाल करना काफी है मुखी मुखी हम चब को बचाने के लिए देखो महां हेली कॉप्टर आहा है ठीक है हेल्प हेल्प हॉलिव झाल ङड़ रहा है हॉलिव को पुछ औे दो चुछ दोากो सकता हो दो के घञाए है ट्रेन को रोकने के लिए की गई आखरी कोशिश भी नाकाम रही इस कोशिश में एक हेलिकॉप्टर का इस्तमाल किया गया था यह मुझी यह क्या हो गया तुम रहो मत रुख जाओ अरोजा मुझे सुन रही हो सरोजा सर उस लड़की के पास वॉकी टॉकी नहीं है मेरे पास है बोलिए सर् मुखी इंजिन के डॉर के काश चुट गई है देखो तुम सरोजा को बोलो दरवाजा खोल कर अंदर जाए उस एंधर दाकर ब्रेक लगाने के लिए बलो आपको ब्रेक लगाने के लिए बॉलो एंट्रल आने में बस फंदरा मिनट पर चले हैं ए तो के सर् ओंडेलो काल फूटा हुआ है जैसा उन्होंने का बैसे अंधर चाके तूसे अंधर जाए को लगा दो डो, foulा प्ताल कहा है? आपा पॉलसा बटेल, डुथा बडाओ! अग और युजुलार पॉलसा बड़िए! झुथाओं युभर रखऊ खॉलसा बटन? लीवर? हां, लीवर? लीवर? ब्लाक लीवर ब्लाक यहां को two लीवर है कौन सावला कि? सर इन दोनों ब्लाक लीवर में से कौन लीवर कीछना है सब ओ हूर संarts सौरी साइ। अकरबकर बामबे वह उसीनप महै पूरिसो सौ मे निकला था आगा अचो मिंकल्के भागा। विर्वान क्या हुआ रुके नहीं? मैने लीविर को चआ तह समने सा दुहा निकलने लगा क्या दुहा? हाँ मुकी? भी मेद की? क्या हुआ? सेर शम करेंटीus है? वहाँ सब को चल गया है असा बता रहिये अब क्या होगा सार्टाव्गत होगां? यकला स ट्ट्रें दूखा हुआ नहीं? Sir, I think all the electronic devices are short-circuited. Sir, the whole panel board is on fire, sir. Now, technically, the train is impossible to stop the train, sir. Everything is finished. What? Before that, sir, how can we do this? They are all our trust. If we come to the train central, then nobody will save us. We will all go away. Do something. Sir, do something. Do something. What will happen? If we have to save all passengers, we will have to change the engines and bogies. Come on. What to do? If we divide the engine from... engine from the compartment, then we can save the passengers. We can save the passengers. Yes, sir. Let's do it. But a technician is not able to stop the train. He is also in the time of the time. I wonder who is going to do it. That's a good idea. It's a bad idea. It's not the strength that he can take it. So, you go and take it. Sir, I'm family bad. How can I take it? I mean, how can I take it? I can take it. You can move on. You can take it. You can take it. Mookhi, listen to it. Sir, I'm listening to it. I'm not a family man. What can I do? Mookhi, I can understand your feelings. I can understand your feelings. But we have the last option. You have the last option. In this time, do it. You have to open the coupling. You have to save the passengers. You have to save the passengers. You have to take it. You can do it, Mookhi. Okay, sir. I'm going. Good, good. That's fine, Mookhi. Yes, sir. But I will go. We will see it. Just hold on. Sir, just 8 minutes left. Sir, exactly 6 minutes more. Hello, please. Mechanic, when he can't do anything, what will he do? Listen, Bhaskar. Yes, sir. The train will come here. You and Suresh Shiseriya clear. Okay, sir. Not at least. Where are the trucks falling? Not at least. Not at least. No, exactly. Not at least. Not at least. कर दो कि पीज बीच में उतारना है नहीं कर जा रहे हो नहीं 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 है तुम भी मेरी तरह नहीं हो किया यह भी कोई सीखने का पत्त है कुम करल आधारे मैं करें की करल इसा बुङ करल पारेनित क्मल तर्शाइम करेंगरे आधार करें जानम करेंगरें एक रैंधारप मध कन् पाराइम फेर्फ पार करेंगरेंता यक देकर उसे भी ऐसे ही के एग दो द الإ troisième इंडिया मेर्च जीज़ गिया कि ने मेरी इज़त बचा लिए उसने है चुप करेगा तू सारी ब्रो समाँखर नीरे आराम से मिश्टर मुखी कुमार मिश्टर मुखीकुमार अगर तूम सही सलामाच चेन नहीं पहुच गए तो क्या पहला इंटर्वियो आई बीसी को ही देना होगा पक्का सुधर नहीं शुधरोगे नहीं बदल्ले वाले समझ क्या कुछ अच्छा ही बोल रहे हो वहां पर विया कर यहीं बोलना हां बिल्कुल जरूर आउंगा यहां सबकी इतनी लगी पड़ी है और इनको इंटर्व्यू चाहिए मुखी तुमसे एक बात पूछू जब तुम इंटर्व्यू दोगे तो मैं साइड में खड़ी हो सकती हो ना तेरे लिए ही तो सब कुछ है जाने मान सर उस लड़की को इस कंपार्टमेंट में बुलाने के बाद कप्लिंग को निकलवा देते हैं हमारे पास बस पांच मिनट है उसमें इस लड़की की जान बचाने लगे तो ट्रेन टकरा जाएगी तो फिर उस लड़की की जान? साथ सो बैयालिस लोगों की जान बचाने के लिए एक लड़की की जान देना कोई बुरी बात नहीं है मुक्य ओनलाइन है मुक्य आप बोलिए सर मुक्य तुम बफर में खड़े हो तुमारे आगे कप्लिंग ये देखो बस उससे ही खोलना है सर लेकिन सरोशा तो इंचिन में है ना उसके लिए मट डरो कप्लिंग के निकलते ही प्रेशर वाल्व रिलीज हो जाएगा और इंचिन थोड़ी दूड़ जाकर खुद रूख जाएगी ठीक है सार अभी करना क्या है यू क्लाइम को अटाओ करियर को उठाते हैं वैसा ही कुछ ना सर आ हाँ बिल्कुल वैसा ही इसके पाद कप्लिंग के पास एक रिलीशिस क्रू होगा देखो हाँ वो चकली बनाने की मशीन होती है वैसी ही ना सर उससे चकली बनाओ नहीं उसे लूज करो हाँ ओके सर मुखी जल्दी करो मुखी ताइम डेए मुखी मुखी तुम कैसे घुमा रहे हैं टॉक वाइस घुमाओ दाही ने हाथ की तरफ सर दाही ना काइट साइडी बोल रहे है वो खरेक्ट है हाँ हाँ वैसा ही वैसा ही घुमाओ घुमाओ जल्दी घुमाओ मुखी जल्दी करो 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 मुखी दो दो जाट रहोगी तुम कर सकते हो मुखी मुखी हाँ हाँ जिसे जो काम नहीं आता है उसको वही काम करने के लिए देंगे सब पीछे जाओ पीछे जाओ पीछे जाओ अरे चलो हटो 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 यहाँ से कि अरे सबाल के आराम से क्या कराएं कि अर्फ टाइम नहीं है क्या प्राब्लम यह कि तरीवेट्रियोड से कोरू को पेटा तक अपर ग्रेड इसलें वहां टाइट हो गाई पेशन पेशन प्रेड वहां तरह पाना होगा मुखी तुम सामने जाओ दूसरी साइट ते कीजो कि उस लडगी को इस तरफ ले आख भागों रुख्या मोगी उस लड़्गी को इस तरफ लाने मरा है क्या शर्टेकर भाद मुखी कोलने के पाद मिर्यमा नहीं रुकेगा उसकी जान चेदी जाएगी कैसे मेरी जान है वह तो क्या उसके लवर इंजन में थी ना वो इधर क्या करता प्यार की फिलिंग प्यार करने वालों को ही पता होता है तुर क्या जाने और तेरी फिलिंग हम जानते हैं चलना ठीक है जान देखकर लोगों को बचाने की शक्ति सिर्फ प्यार करने वालों के पास ही होती है लोगों को धोखा देकर जान नेने के शक्ति सिर्फ हम जैसों के पास होती है आजा तुम यहां के चले आए मेरे साथ तुम भी बने चले आए यहां एक साथ मिलकर सिर्फ जीने के लिए प्यार किया था क्या मुझे भी अब जीने की इच्छा हो जाए है मुखी यह ट्रेन नहीं रोकी जा सकती क्या क्यों नहीं रुक सकती तुम चाहो तो मुझे स्पाइडर मैन या सूपर मैन बना दो मैं खीचता हूँगा रोख दूगा अब मैने क्यों क्यों सपने देखे थे बड़ी सी सिंगल बनूंगी तुमसे शादी करूंगी एक बात सुन लो यह देखो शादी करने वाले शादी करने तक ही लवर्स होते हैं शादी के बाद पती पतनी बनकर माबाप बनकर दादा दादी बनकर एक एकर के निकल पड़त होता है हमें देखाना अभी लवर्स हैं और मरतेवक्ट भी लवर्स हैं कितने लोगों को ऐसा मिलता है हमारी तरह किसमत होनी चाहिए जैक तुमने कहा था एंजन थोड़ी दूर जाकर रोख जाएगा नहीं रूकेगा सर वाट विलॉस्त थैंट वाइ सम्टेक्निकल एरर हुमन एरर कि तुम्हारी कोई इच्छा नहीं है मुखी है ना इच्छा तुम्हें आशे ही कहीं दूर लेकर चला जाँ ऐसे तुम्हें कले लगाये रखने की इच्छा है यह ट्रेना ध्या से रुकिए बिना बस चलती रहे हों श्यादा नहीं..? पांससो हजार साल काफी होगा तुम रो क्यों रही हो मनने वाले हैं और रो भी ना रोने से हम मरेंगे नहीं क्या यह देखो हमारी महुत है तो दूसरों को रोना होगा हम अपनी महुत पर भला क्यों रोए समझ गई ना अब हम खुशी से मर सकते हैं मैं गाना गाओ मैं खुशी-खुशी मरने की सोच रहा था नहीं तुम गाओगी तो भी खुशी होगी ना गाओगी मरेंस अनम् प्रफ्टिक, प्रफिक अजें। जलो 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 पीछे आडो पीछे प्लीज चलिये पीछे प्लीज पीछे पीछे जाडिये पीजे आपके जित्व 찌ना सु आपके यहां ने अंपो पीछे नहीं सारुजा सरूजा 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 यहाँ के खिलो सरूजा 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 कर दो कांसे कूर निकाल रहा है तेखना क्या हो गया तुम्हें चोड़ तो नहीं लगे ना तुम्हारे गाने से कुछ भी रुख सकता है सरोकार को पता नहीं था उठाव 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 अपनी जान की परभा किये बिना अपने इतना बड़ा रिस्क लिया ऐसा क्यों किया सर अपनी जान के लिए ही सो स्वीट सरोजा यू वेरी लखी मुखी कुमार आपके साहसबून काम के लिए आपको अर्जिन अवर्ट तो मिलना ही जाहिए इसके अलावा भी आपकी कोई और इच्छा है नहीं मेरी और इसको इच्छा तो नहीं है इसको गाने का बहुत शौक है यह बहुत से फिल्मों के डारेक्टर्स देख रहे होंगे उनमें से किसी को लगे तो इसे एक मौका जरूर थे बस इतना ही कफी होगा अब बहुत अच्छी सिंगर हैं क्या तो प्लीज हमें भी एक तुम ठग गई होगी ना इसलिए गाए कि पिछर जाए पिछ जाए पीज़ पीज़ अब तो सब तुमारे तुम्हारे साथ स्टुडिंट है चोप रहेगा तूजे कुछ बोल रहा है तूजे ही बोला भेर अच्छा तो मिलिटरी में कहना बनाता था अच्छा तो मिलेटरी में खाना बनाता था यह मिलेटरी में खाना बनाता था आप है मुझे माँ अच्छा तो मिलेटरी में खाना बनाता था